जय हिंद सभी को मेरी तरफ से। उम्मीद करता हूँ आप सब बेहतर होंगे, मस्त होंगे और एक नए वीडियो में सबका स्वागत है। ये वीडियो किस चीज़ के लिए है, ये चल रहा है, मैं लिख के बता देता हूँ, time Speed और जो Distance हम कंप्लीट कर रहे थे यानी समय दूरी गति, उसमें ये सेकेंड इनिंग है, ऐसा आप समझ लेना। ये सेकेंड इनिंग क्यों है, ये पार्ट टू क्यों है, क्योंकि इसमें क्वेश्चंस जो हैं वो मिले जुले आने वाले हैं। किसके? Train Speed Distance के मिला करके। इसीलिए पहले मैंने कंप्लीट करा Speed Distance और उसके बाद में उसी से रिलेटेड चैप्टर है Train. ये कंप्लीट करने के बाद में अब मैं इसका सेकंड पार्ट कंप्लीट कर रहा हूँ। प्लेलिस्ट है इसकी time and Speed की, क्योंकि इसमें जो है वो Train और जो है वो Distance से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे। और ये दोनों वीडियो यदि आपने नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में पहले इन वीडियोस को देख लेना, क्योंकि मैं इस पर्टिकुलर चीज में समझाने की तो पूरी कोशिश करूंगा, लेकिन यदि आपको बेसिक ही नहीं पता है तो आप इस प्रकार के क्वेश्चंस को करने में डिफिकल्टी फील करोगे। तो बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं कि ये क्वेश्चंस किस तासीर के हैं। आपको पहले ही क्वेश्चन से जो है ना वो दिखने लग जाएगा कि हाँ ये कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जिनमें दम है। तो इसमें लॉजिक लगाना पड़ेगा, दिमाग लगाना पड़ेगा। प्रश्न क्या है वो समझ लेते हैं। सबसे पहले लिखा है कि एक कार छप्पन किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलती है, ये Speed दे दी कार की, किंतु प्रत्येक सत्तर किलोमीटर की दूरी के बाद इंजन को ठंडा करने के लिए दस मिनट के लिए रुक जाती है। तो हमें ये चीज समझ में आ गई कि वो हर सत्तर किलोमीटर के बाद रुकेगी और हर बार दस मिनट रुकेगी। तो सात सौ अट्ठाईस किलोमीटर की दूरी तय करने में उसे कितना समय लगेगा। तो हमसे उसने पूछा टोटल ड्यूरे यानी टोटल ड्यूरेशन कितनी होगी, कितना समय लगेगा। अब ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ पर ये जो समय लग रहा है ये दो तरीके से लग रहा है, एक कि चलते हुए उसको कुछ समय लगेगा चलते चलते, और एक रुकने पर उसको कुछ समय लगेगा। तो अब हम सबसे पहले तो ये पता कर लेते हैं कि उसको रुकने में कितना समय लगेगा, यानी यदि वो गाड़ी खड़ी रहेगी तो उसको कितना समय लगेगा, क्योंकि उसको पूरा सात सौ अट्ठाईस किलोमीटर तय करना है और उसमें कुल कितना समय लग रहा है। तो रुकने वाला जो समय हो जाएगा वो देख लिए। देखिए वो एक बार रुकती है तो दस मिनट के लिए एक बार रुकती है, ये प्रश्न में कहा है। अब वो कितनी बार रुकती है सात सौ अट्ठाईस किलोमीटर में, तो हमने कहा सात सौ अट्ठाईस कुल दूरी में वो प्रत्येक सत्तर किलोमीटर पे रुकती है। तो हमें ये पता चल गया कि यदि हम सत्तर से सात सौ सात सौ अट्ठाईस को पूरा काटें तो ये कॉमन सेंस की बात है कि वो दस बार कट जाएगा, यानी कि पूरे रास्ते में वो दस बार रुकेगी वो बस या वो Train या फिर जो भी कार कही है।
अब 10 बार रुकी और हर बार 10 मिनट रुकी, तो 10 गुणा 10 यानी कि यहाँ पर मैंने 10 का गुणा कर दिया, तो टोटल मिला के मुझे पता चल गया कि सर वो कार टोटल 100 मिनट रुकी थी। ये तो समझ में आ गया होगा, उम्मीद करता हूं कि वो कितनी बार रुकी, 100 मिनट रुकी, कितनी बार, 10 बार 10 मिनट के लिए। अब बात करते हैं कि ये चलने चलते वक्त इसने कितना समय लिया। तो चलते वक्त इसने समय कितना लिया वो पता करने के लिए हम कहेंगे speed equals to distance upon time. अब हमें Speed दी है उसकी कि छप्पन किलोमीटर प्रति घंटा है, तो हम 56 यहाँ रख देंगे। Distance कितनी वो कवर कर रहा है, 728, क्योंकि ये पूरी दूरी वो चलते हुए तय करेगा। तर्क समझ में आ गया। तो अब इसको हमें लॉजिकली समझना है कि वो कितना समय लेगा, तो हमने टी यहाँ पे रख दिया। अब ध्यान देने वाली बात है कि ये 728 बड़े मात्रक में है और ये छप्पन भी बड़े मात्रक में है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। time अपने आप, ये वो जो time है ये अपने आप घंटे में आ जाएगा, है ना। इसको सॉल्व करने के लिए मैं थोड़ी सी जगह बना रहा हूं, मैं इसको काटूंगा, सातु आठू छप्पन, सात से कट गया, सात एकम सात और सात चौक अट्ठाईस। फिर मैं इस टी के बाद में एक सौ चार बटा आठ कर दूंगा, तो आठ से काटूंगा, आठ एकम आठ बच गया दो, आठ तिया चौबीस, कितना घंटे आ गया, तेरह घंटे। अब ध्यान देने वाली बात है कि ये सौ मिनट और ये तेरह घंटे, तो ऐसा बोलना अच्छा नहीं लगता कि गाड़ी तेरह मिनट तेरह घंटे सौ मिनट में पहुंची। क्यों? क्योंकि ये सौ मिनट बोलना व्यवहारिक नहीं है। तो आप इस सौ मिनट को भी घंटे और मिनट में बांटोगे व्यवहारिकता में। तो सौ मिनट में क्या होता है, साठ मिनट भी होता है और चालीस मिनट होता है। इस प्रकार से ये सौ मिनट बना। अब आप बोलो सर सत्तर और तीस भी तो हो सकता है, लेकिन मेरे को इसको घंटे में बदलना है, इसीलिए मैंने एक साठ मिनट इसमें से अलग निकाल लिया। तो ये हो गया एक घंटा और चालीस मिनट। ध्यान देना मेरी बात को। अब ध्यान देना, ये कार पहले ही तेरह घंटा चलते चलते काम इसने जो है वो समय निकाला और रुकते हुए एक घंटा चालीस मिनट, तो इस एक घंटे को मैं इसमें जोड़ दूंगा, तो ये हो गया चौदह घंटे और चालीस मिनट एक्स्ट्रा। तो ध्यान देना चौदह घंटे चालीस मिनट कुल समय लगना चाहिए। फिर से समझो, फोर्टीन आवर फोर्टी मिनट इसका आंसर आना चाहिए। तो कहीं पर ये ऑप्शन दिख रहा है क्या? यस, कहीं दिख रहा है क्या? ये दिखा ऑप्शन सी पर, चौदह घंटे चालीस मिनट में ये पूरा सफर तय करेगी। उम्मीद करता हूं प्रोसेस आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं। <clears throat> हाँ, तो कहा गया कि एक Train पिचहत्तर दशमलव पांच किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही है, ठीक है, Train की Speed दे दी हमें, और एक व्यक्ति Train की ही दिशा में, ये शब्द को ध्यान में रखना, Train की ही दिशा में तीन दशमलव पांच किलोमीटर प्रति घंटे की गति से क्या कर रहा है, दौड़ रहा है।
तो यहाँ पर हमें दो गतियां दे दी गई हैं, एक Train की गति, एक आदमी की गति। उस व्यक्ति को 10 सेकंड में पार कर जाती है, यानी वो Train उस आदमी को 10 सेकंड में पार कर देती है। तो आपसे पूछा Train की लंबाई ज्ञात करो। अब ध्यान दीजिएगा कि मैंने आपको कुछ कॉन्सेप्ट पढ़ाए थे Train से रिलेटेड, उसमें मैंने आपसे कहा था कि S is equals to L upon T, ये कब लगेगा? जब कोई Train किसी आदमी या खंबे को पार करे। फिर मैंने कहा था S is equals to L plus P upon T, ये कॉन्सेप्ट कब लगेगा? जब कोई Train किसी प्लेटफॉर्म, सुरंग या पुल को पार करे। फिर मैंने आपसे कहा था S is equal S, sorry यहां पर मैं इसको ठीक करता हूं। <clears throat> फिर मैंने आपको कहा था S one plus minus S two equals to, है ना, L one plus L two upon T one, है ना, सॉरी टी वन बोल रहा हूं मैं, टी आएगा यहाँ पर, ठीक है। तो यहां पर मैंने ये कॉन्सेप्ट क्यों बताया था आपको, ये वाला लास्ट कॉन्सेप्ट था जब दो ट्रेनें एक दूसरे को क्रॉस करें, और इसी कॉन्सेप्ट को मैंने क्या बोला था, ब्रह्मास्त्र बोला था। अब मैंने इसको ब्रह्मास्त्र कॉन्सेप्ट क्यों बोला था वो समझ लीजिएगा। L one plus L two upon T. अब ये ब्रह्मास्त्र कॉन्सेप्ट इसलिए है क्योंकि इस एक कॉन्सेप्ट को यदि आपने समझ लिया तो आप सभी प्रकार के क्वेश्चन जो इसमें दिया हुआ है वो भी कर पाओगे। कैसे? यदि आपको दो चाल दी है तो चालों को हमेशा इस तरीके से रखो। नंबर दो, आपको सिर्फ इस प्रश्न में Train की लंबाई दी है तो आप L2 मत रखो, तो कॉन्सेप्ट क्या हो जाएगा, S1 plus minus S2 equals to L upon T. समझ गए कैसे? क्योंकि मुझे दो चाल दी है तो मैंने दोनों रख दी, Train की लंबाई दी तो Train की रख दी, आदमी की लंबाई नहीं दी तो नहीं रखी, बस इतना सिंपल सा काम है। अब इसको हम सॉल्व कर लेते हैं इस आधार पे। तो देखो यहाँ पर आपको S1 की वैल्यू क्या दी है, पिचहत्तर दशमलव पांच, तो आपने यहाँ पर 75.5 रख दिया। फिर इसके बाद में दूसरी चाल आपको 3.5 दी है, आपने 3.5। अब प्रश्न आता है कि प्लस रखें या माइनस, ये देखो मैंने डब्बा बना के रखा है एक ही दिशा में, सापेक्ष का नियम लगता है तो समान दिशा में दोनों घट जाती हैं, ये पिछले वीडियो में कवर हो चुका है, तो ये मैंने माइनस कर दिया। अब ये लगा दिया ब्रैकेट, क्योंकि ध्यान देना मेरे को यहाँ पर क्या पता करना है, Train की लंबाई L, और मुझे समय किसमें दिया हुआ है, सेकंड में, तो ये मैंने T की जगह 10 सेकंड रख दिया। अब ध्यान देना ये पिचहत्तर दशमलव पांच और तीन दशमलव पांच ये दोनों ही किलोमीटर पर आवर में दिया गया है। आपको मैंने बताया था कि मात्रक समान होना चाहिए। यदि time आपको सेकंड में दिया है तो आप चाल का मात्रक भी मीटर प्रति सेकंड में कर, कर दोगे। तो यहां पर मीटर प्रति सेकंड में करने के लिए आप इसमें पांच बटा अठारह का गुणा कर दोगे। आप बोलोगे सर क्यों ऐसा करेंगे, क्योंकि मैंने आपको कहा है, तर्क बताया है कि जब आप बड़े मात्रक से छोटे मात्रक में जाते हो तो आप छोटी राशि यानी पांच को ऊपर रखते हो, अठारह को नीचे रखते हो। ये मैंने ट्रिक बताया था, है ना, जिसको याद होगा बहुत अच्छी बात है। अब पिचहत्तर दशमलव पांच में से तीन दशमलव पांच गया तो बहत्तर बच गया गुणा में पांच बटा अठारह बराबर में एल अपॉन टेन। अब इसको मैं काट देता हूं, अठारह चौक बहत्तर चार बार और पांच चौक बीस, और इसको मैं दस से गुणा कर दूंगा। तो बोले दस से कैसे कर दिया, देखो ना ये दस ये पांच और चार से गुणा हो जाएगा, तो यहाँ पर Train की लंबाई आ जाएगी 200 मीटर। ओके, तो ये मैंने आपको समझा दिया। आंसर कहीं पर दिख रहा है क्या? 200 metre, yes, option C is the right answer. समझ में आ गया, 200 मीटर आ गया। फिर से समझना है इस बात को, यदि आपको दो चाल दी तो दो चाल रखो, यदि आपको दो लंबाई दी तो दो लंबाई रखो, आपको एक लंबाई दी एक रखो, दो चाल के साथ एक लंबाई दी दो चाल रखो, एक लंबाई रखो। तर्क समझ में आ गया? ये ब्रह्मास्त्र कॉन्सेप्ट से आपके सारे प्रश्न हो जाएंगे, एकदम कॉमन सेंस से रखना। देखो यदि समान दिशा में जाएंगे तो प्लस का चिन्ह लगा देना, विपरीत दिशा में जाएंगे तो सॉरी समान दिशा में जाएंगे तो माइनस का चिन्ह लगा देना, और यदि विपरीत दिशा में जाएंगे तो प्लस का चिन्ह लगा देना। मैं भी थोड़ा धीमे धीमे बोलता हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। अगला प्रश्न करेंगे, एक 200 मीटर लंबी रेलगाड़ी जो 5 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उल्टी दिशा में, शब्द समझना, उल्टी दिशा यानी विपरीत दिशा में जाने वाले व्यक्ति को 14.4 सेकंड में पार कर जाती है, तो रेलगाड़ी की रफ्तार क्या होगी? अब ध्यान दीजिएगा, जस्ट अ सेकेंड, ओके, तो यहां पर भी वही चीज लग रही है, ध्यान दो। उसने मुझे ये पांच किलोमीटर प्रति घंटा ये रफ्तार दी है, किसकी? एक 200 मीटर लंबी रेलगाड़ी पांच दशमलव पांच किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उल्टी दिशा में जाने वाले व्यक्ति, यानी उस व्यक्ति की आपको गति दी है, और आपसे पूछा है रेलगाड़ी की चाल, मतलब आपको दो चाल की कॉन्सेप्ट लगानी है। तो दो चाल हम रखते हैं S one plus minus S two, इसमें से एक दी है, एक पूछ रहा है, बराबर में यहां पर हमें Train की सिर्फ लंबाई दी है तो हम सिर्फ Train की लंबाई 200 रख देंगे, या सिर्फ कॉन्सेप्ट के हिसाब से लिख के बताऊं तो मैं यहाँ पर Train की लंबाई सिर्फ L रखूंगा क्योंकि उसने एक ही दी है, और मुझे कहा 14.4 सेकेंड में पार करता है तो मैं time की जगह 14.4 रख दूंगा। अब ध्यान देने वाली बात है कि मैं वैल्यू कैसे पुट कर रहा हूं। ये S2 की वैल्यू उसने दे दी है मेरे को, तो S1 S2 की वैल्यू क्या दे दी है, 5 किलोमीटर प्रति घंटा। अब मैं चिन्ह कौन सा लगाऊंगा, तो उल्टी दिशा, अभी मैंने बताया था विपरीत दिशा के लिए कौन सा चिन्ह लगाते हैं, प्लस का। अब आप ध्यान दीजिए थोड़ा सा करते वक्त, और मैक्सिमम लोग कैलकुलेशन में गलती करते हैं इसलिए मैं धीरे से समझाता हूं। ये मैंने करा 14 पॉइंट हटा दिया, ध्यान देना, तो बटे में क्या लगेगा 10, और ये 10 ऊपर चला जाएगा बाद में बटे के बटे पलट करके, ठीक है। नंबर दो कि यहाँ पर ये जो एक चौदह दशमलव चार है ये काय में दिया हुआ है आपको, सेकेंड में, और यदि आपको सेकेंड में दिया हुआ है तो आपको यहाँ पर चाल जो दी गई है ये चेक करना है, ये किसमें दी है, किलोमीटर पर आवर में, तो आपको इसको भी जो है बाद में या तो चेंज करना पड़ेगा किस चीज में, मिनट मीटर पर सेकेंड में, या फिर आपको इसको घंटे में बदलना पड़ेगा। आप किसमें बदलना चाहते हैं वो मैं आपको समझा देता हूं तसल्ली से, तर्क समझना कि यदि ये पांच किलोमीटर प्रति घंटे में है और आपको मात्रक भी किसमें पूछे हैं, देख लो सबके सब किलोमीटर प्रति घंटे में, तो आप इस चाल को मत बदलो, आप किसको बदल दो, समय को। तर्क समझ गए? तो यहां पर मैं इसको सॉल्व करके आपको बताता हूं कि आपको इसको कैसे चेंज करना है। तो यहां पर ये हो गया एस वन प्लस ये हो गया फाइव, ये देखो ये हो जाएगा एल और ऊपर टेन गुणा हो गया डिवाइडेड बाय वन फोर्टी फोर। बोले सर आप बहुत धीमा समझाते हो। देखो ये तुम्हारे लिए अच्छा है कि मैं धीमा समझाता हूँ, तेज तो तुम समझ ही सकते हो। अब ये जो ये जो समय था, ध्यान देना है ना, आ, ये आप कंफ्यूज ना हो जाओ, इसके लिए मैं ये इसको चेंज नहीं करता, ठीक है, मैं इसको ऐसा का ऐसा रहने देता हूँ, ठीक है, इसको भी मैं यहाँ से हटा देता हूँ, ठीक है, ताकि आप कंफ्यूज ना हो कि सर किधर का क्या कर दिया। L one forty four upon ten, ये मैंने दशमलव हटा के दस लगाया था, और इस सेकंड को मैं किस में बदल दूंगा, आवर्स में, क्योंकि ये जो ये जो आ, कहते हैं, ध्यान देना, ओ हो यस, 200 मीटर लंबी रेलगाड़ी है, है ना, तो 200 मीटर लंबी रेलगाड़ी को एक मिनट में इसको थोड़ा सा फिर से करवाता हूं आपको, है ना, ताकि व्यवस्था बनी रहे। देखो फिर से समझना है कि S1 plus minus S2 मैंने आपको ये बताया था, इसके बाद में ये कितना है, 200 आ गया। 200 के बाद में Train की लंबाई, ये L हो गया Train की लंबाई। इसके बाद में नीचे जो है आप T रखोगे और T कितना रखोगे, 14.4। तो पिछली बार क्या है, मैंने Train की लंबाई नहीं रखी थी। अब ध्यान देना S2 की जगह पर मैंने क्या कर दिया, S1 तो रखा ही, S2 की जगह पर ये पांच रख दिया, उस व्यक्ति की चाल। आपको प्लस लगाना है क्योंकि उल्टी दिशा में जा रहा है, इक्वल्स टू ये कितना है 200। अब ध्यान देना ये 200 और बटा में ये हो गया 144 और ऊपर चला जाएगा 10 दशमलव का हट के, कैसे गया पलटा के बता दिया था। अब ये जो पूरा मात्रक आया है, ये मात्रक किसमें है, मीटर पर सेकेंड, ऊपर वाला मीटर नीचे वाला सेकेंड। अब इसको आप कन्वर्ट किसमें कर दोगे, किलोमीटर पर आर में। और ऐसा करने के लिए आप छोटे मात्रक से बड़े पे जाओगे तो आपको अठारह बटा पांच से क्या करना पड़ेगा, गुणा। तो ये मैं पहले ही समझा चुका हूं, अठारह बटा पांच से मैंने इस पूरी राशि में गुणा कर दिया, इससे मेरा कैलकुलेशन सरल हो गया। अब ये पूरी राशि इधर वाली किलोमीटर पर आर में है और उधर वाली भी किलोमीटर पर आर में है, अपने आप मेरा S one kilometre per hour में आ जाएगा। तो अब मैं काटता हूं अठारह से, अठारह से काटता हूं तो अठारह एकम अठारह, अठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस। मैं इसको पांच से काट देता हूं, पांच दूनी दस, और मैं आठ से इसको काट देता हूं तो आठ से ये बीस जो है वो कितनी बार कट जाएगा, आठ दूनी सोलह बच गया चार, आठ पंजे चालीस। अब ध्यान देना कि मैं यहां पर क्या कर रहा हूं, S one plus five equals to, ये कितना हो गया पच्चीस दूनी पचास, ठीक है। अब यहां पर इसको आप सॉल्व कर दीजिए, सरलता से हो गया, आंसर आ गया। S one is equals to पांच इधर जाएगा तो पचास माइनस पांच बराबर हो गया पैंतालीस। Forty five kilometre per hour is the right answer. कहीं पर दिख रहा है क्या आपको ऑप्शन? यस दिख रहा है। Option B is the right answer, 45 kilometre per hour. Okay, समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक व्यक्ति अपनी यात्रा का यात्रा सात घंटे में पूरी करता है, मतलब पूरी यात्रा उसने बोल दिया कि सात घंटे में पूरी करेगा, जिसका दो बटा तीन भाग बस से तय करता है। यानी कि उसने एक हिस्सा दे दिया हमें कि पूरी पूरी दूरी का दो बटा तीन भाग वो बस से तय कर रहा है, तथा उसकी गति 40 किलोमीटर 40 किलोमीटर प्रति घंटा है, ठीक है। उसकी गति कितनी है? 40 किलोमीटर प्रति घंटा है, तथा शेष दूरी कार से तय करता है जिसमें उसकी गति 50 किलोमीटर प्रति घंटा है, ठीक है। अब आपको कहा है उस उसने कितनी दूरी तय करी। अब इस प्रश्न को विजुअली देखो, ये पूरी उसकी यात्रा है और वो यहां से शुरू कर रहा है और इस बिंदु पे खत्म कर रहा है। अब जिसका उसने दो बटा तीन भाग, पूरी दूरी का दो बटा तीन भाग, ये डिस्टेंस का दो बटा तीन भाग उसने किस हिसाब से तय किया है, 40 किलोमीटर पर आवर। नंबर दो, बाकी बची हुई दूरी कितनी होगी? तो ध्यान देना, ये पूरी दूरी यदि एक है या डी है तो डी में से टू बाय थ्री डी को मैं माइनस कर देता हूं तो बच जाएगा थ्री डी। अब सॉरी थ्री डी बोल रहा हूं मैं, बच जाएगा कितना, तीन डी माइनस दो यानी कि डी बटा थ्री। इसको घटाने पर यह आएगा, मतलब ये बची हुई दूरी कितनी होगी, डी बाय थ्री, और ये बची हुई दूरी पचास किलोमीटर के हिसाब से फिफ्टी किलोमीटर पर हिसाब। अब ध्यान देना, उसने बोला कि इस पूरी यात्रा में उसको समय कितना लग रहा है, सात घंटा। मैं क्वेश्चन को हमेशा डिटेल में इसलिए समझाने की कोशिश करता हूं, जब तक आप गणित को देखोगे नहीं तब तक वो आपको नहीं अच्छे से बनेगा। अब देखने वाली बात यह है कि इस पूरी यात्रा को यदि हम देखें तो वो पहले समय T1 लेता है और दूसरा समय T2, क्योंकि दोनों में उसकी चाल अलग अलग है इसलिए उसको समय अलग लगेगा, लेकिन उसको जो पूरा समय लगेगा वो सात घंटे लगेगा। तो मैंने क्या करा कि sir total time equals to T1 plus T2, सही बात है, पहले हिस्सा का समय और दूसरे हिस्से का समय कुल सात घंटे हो गया। अब इसको सॉल्व करते हैं। चलो, तो यहां पर मैं क्या करूं, तो टोटल time मैंने सात घंटे रख दिया। अब मैं T1 की जगह क्या रख सकता हूं, तो S is equals to D by T, तो T equals to D by S, okay, ये होता है।
अब यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, इस T1 की जगह पर मैं D1 और S1 रख देता हूँ। तो D1 यानी पहली दूरी कितनी है, तो पहली दूरी है टू बाय थ्री डी और बटा में चाल कितनी है 40। इसके बाद में प्लस में T2 का वैल्यू कितना आ जाएगा, तो दूसरी दूरी कितनी है डी बाय थ्री और चाल कितनी है 50। ठीक है, अब इसको मैं बड़े शांति से समझा रहा हूं, मैं उन स्टूडेंट्स का हमेशा ख्याल रख के समझाता हूं। मैं तो इसको तेजी से कर सकता हूं, लेकिन मैं उन स्टूडेंट्स का ख्याल रख के करवाता हूं जो व्यक्ति को गणित में वास्तविकता में समस्याएं हैं। तो मैं कोशिश हमेशा अपनी यही रखूंगा कि आपको शांति से समझाया जा सके कि हम कर क्या रहे हैं। अब लॉजिकली इसको यदि हम सॉल्व करें तो मैक्सिमम स्टूडेंट ये जो भिन्न वाले सवाल आते हैं ना, इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, इसलिए मैं इसको शांति से समझा रहा हूं कि कैसे करना है। देखो, ये बटे के बटे वाली जो राशि होती है ना, इसमें आपको क्या करना है, ऊपर वाली को तो ऊपर रखना है और ये जो बीच वाली जो दोनों राशियां होती है इसको आपस में गुणा कर देना है। ठीक है, ये मैंने आपको समझा दिया। तो ये 40 को 3 से गुणा करा तो कितना बन गया 120, और ये कितना हो गया डी पहले से ही था। फिर देखो ये ऊपर d तो d ही रह जाएगा और ये बीच वाली राशि आपस में नीचे नीचे की गुणा हो जाएगी, तो ये हो जाएगा d का 150। थोड़ा सा मैं शांति से करवा रहा हूँ, हाँ, ज्यादा जल्दबाजी से नहीं मैं करवाना चाहता क्योंकि इससे आपको कंफ्यूजन हो सकता है। तो ये दो को मैंने कितनी बार काट दिया, साठ बार, तो ये इक्वेशन आ गई d बाट डी बटा साठ प्लस डी बटा एक सौ पचास। ओके, कैलकुलेशन थोड़ा सा लंबा जाए कोई दिक्कत नहीं, आपको समझ में आना चाहिए। अब मैं इसका एलसीएम ले लेता हूं, तो एलसीएम इसका जो आ जाएगा वो 300 आ जाएगा। समझ में आ गया। अब 300 को मैं साठ से डिवाइड करूंगा तो ये आ जाएगा 5 टाइम्स, और 5 को मैं d से मल्टीप्लाई करूंगा तो 5d, 150 को 300 से डिवाइड करा 2, तो ये ऊपर 2 से गुणा करा 2d और ये हो गया 7। अब ये 7 5 और 2 7d बटा में 300, 7 से 7 कैंसिल हो गया। अब d जो है ये 300 इधर चला जाएगा तो d बराबर आ जाएगा 300, तो 300 किलोमीटर ये इसका मान आना चाहिए। कहीं पर दिया है क्या देख लेते हैं, ऑप्शंस ऑप्शंस ऑप्शंस, ठीक है, कहीं 300 दिख रहा है क्या भैया? मेरे से पहले बिल्कुल दिख जाएगा तुमको। B option is the right answer, 300 kilometre. तो जब भी इस प्रकार के सेगमेंट वाले क्वेश्चन आए तो आपको करना क्या है, D total time equals to T one plus T two. ठीक है, अभी आप इनिशियल स्तर पे हो, शुरुआती स्तर पे हो, सीख रहे हो, तो बिल्कुल उछल कूद मच, मत मचाओ कि मैं जल्दी कर लूं, मैं जल्दी कर लूं। इस बात को समझिएगा कि जब आप क्वेश्चन को करते हैं तो उसको कब छोटा करना है ये आप कभी भी सीख सकते हैं, लेकिन पूरा क्वेश्चन शुरुआत में सीखिए आप, इससे आपके अंदर एक पेशेंस आएगा। नंबर दो, स्टेप बाय स्टेप सीखने से आपको पता है कि आपको कौन सी चीज को एलिमिनेट करना है। बशर्ते कि मैं यदि आपको छोटा ही पहलू दिखाऊं, तो वो आपसे, आपके लिए घातक होगा। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। एक रेलगाड़ी जो कि 40 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से जा रही है, तो कभी भी प्रश्न को पढ़ते वक्त विजुअलाइज करना चाहिए, और मैं बार-बार रुक के इसलिए बताते रहता हूं कि कौन सी चीज क्या है। तो आप कहोगे कि सर ये रेलगाड़ी की चाल है, ने यानी उस रेलगाड़ी ने, प्रश्न पढ़ते हैं फिर से, एक रेलगाड़ी ने जो कि 40 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से जा रही है ने एक व्यक्ति जो कि उसी दिशा में रेल की पटरी के समांतर घोड़े पर 25 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से दौड़ रहा था को 48 सेकेंड में पार किया, तो रेलगाड़ी की लंबाई बताओ। ध्यान देना यहां पर कि यहां पर दो चाल दी है, तो अभी मैंने सिखाया जब भी दो चाल दी जाती है तो दो चाल रखी जाती है। चिन्ह किस हिसाब से लगाना है, यहाँ पर प्लस और माइनस आएगा तो प्लस या लगाओगे या माइनस, प्रश्न को अच्छे से पढ़ो, या तो विपरीत दिशा या समान दिशा। तो प्रश्न में कहीं पर लिखा हुआ है उसी दिशा में, यानी कि समान दिशा, और समान दिशा के लिए कौन सा चिन्ह लगता है, माइनस। तो चाल का तो काम खत्म कॉन्सेप्ट में। अब इसके बाद में उसने बोला कि वो Train 48 सेकंड में व्यक्ति को पार करती है, तो हमको 48 सेकंड time की जगह रख देना है, और Train की ही लंबाई उसने सिर्फ पूछी है, क्योंकि आदमी घोड़े पे बैठा है तो उसकी तो कोई लंबाई होगी नहीं, तो हम वो रखेंगे नहीं। अब मैं यहाँ पे वैल्यू पुट करता हूं <coughs> 40 <coughs> और 25, 40 माइनस <coughs> 25 बराबर में एल अपॉन 48। बी केयरफुल, 48 आपको सेकेंड में दिया हुआ है और 40 और 25 आपको किलोमीटर प्रति घंटे में दिया है। तो पहले तो आप इसके मात्रक को छोटे मात्रक में बदल लो, बड़े मात्रक से छोटे मात्रक में बदलने के लिए पांच बटा अठारह से आपको क्या करना पड़ेगा, इसको गुणा करना पड़ेगा, ये मैं समझा चुका हूं। अब यहां पर देखोगे तो 40 में से 25 गया तो 15 बच गया, गुणा में पांच बटा अठारह बराबर में एल अपॉन अड़तालीस। अब इसको आप कैंसिल कर दो, छह तिया छह तिया अठारह, <coughs> छह अट्ठे अड़तालीस, <coughs> तीना पांचे पंद्रह, <coughs> सॉरी पचम पच्चीस बराबर <coughs> एल बटा आठ, एल बराबर दो सौ। कहीं दिख रहा है क्या Train की लंबाई 200? यस, डी ऑप्शन पे दिख रही है। तो हमें Train की लंबाई पता चल गई 200 मीटर। चलिए तो आगे बढ़ते हैं और चीजों को समझते हैं कैसे हमें इसको अचीव करना है। अगला है 250 मीटर लंबी रेलगाड़ी, तो हमें Train की लंबाई मिल गई चौवन किलोमीटर प्रति घंटे की गति से, तो हमें गति मिल गई चलते हुए, यानी वो Train चल रही है जो 250 मीटर लंबी है, दूसरी रेलगाड़ी को 45 सेकंड में पार करती है, तो दूसरी रेलगाड़ी की लंबाई कितनी है?
अब ध्यान देने वाली बात यह है कि इस प्रश्न में बड़े मजे ले लिए उसने। अब बहुत सारी बार क्या होता है कि स्टूडेंट सोचता है सर दो ट्रेनें दी है, तपाक से वो क्या बोलेगा, sir S one plus minus S two, दो चाल, क्योंकि दो ट्रेनें हैं और मैं तो ये रट के आया हूं तो ये तो लगेगा सर। अब लेकिन वो कंफ्यूज क्या होता है, सर उसने तो सिर्फ एक ही Train की चाल दी, दूसरी वाली दी नहीं। नहीं तो मैं पहली Train की लंबाई 250 रखता, दूसरी वाली उसने पूछी है और मेरे को समय उसने 45 सेकेंड दिया है, मैं टी की जगह रख दूंगा। लेकिन वो बोलेगा सर एस टू दिया नहीं था तो मैं करके नहीं आया। अरे भाई ध्यान दो, मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा जो प्रश्न में दिया है वही आपको रखना है, क्योंकि उसने इस बार प्रश्न में कहा नहीं, लेकिन आपको समझदारी का इस्तेमाल करना था कि उसने ये कहा कि दूसरी वाली Train खड़ी है भाई साहब, इसका मतलब कि उसकी लंबाई को तो काउंट करना है, लेकिन यहाँ पर प्लेटफॉर्म वाले कॉन्सेप्ट जैसा काम हो गया, इसीलिए आपको यहाँ पर ये जो दूसरी चाल है नहीं, ये नहीं रखनी है, आपको सिर्फ पहली रखनी है। और पहली चाल कितनी है, चौवन फिफ्टी फोर हो गया। पहली Train की लंबाई कितनी है तो आपने रखा 250, दूसरी वाली पूछ रहा है और time कितना लग रहा है 45 सेकेंड। मात्रकों को बदलना है, ये चौवन किलोमीटर प्रति घंटे में है तो ये बड़ा मात्रक है, बड़े से छोटे पे जाओ, तो बड़े से छोटे पे जाने के लिए छोटे के घर जाओगे तो छोटा ऊपर आएगा। अब इसको सॉल्व कर दो, आपको L2 की वैल्यू पता चल जाएगी। बड़ा मजेदार क्वेश्चन था। अठारह तिया चौवन, तीना पांचे पंद्रह, तो ये हो गया पंद्रह, ये हो गया टू फिफ्टी प्लस में एल टू बटा में पैंतालीस, पैंतालीस और पंद्रह को गुणा कर देंगे। अरे चल जा भाई, पंद्रह गुणा पैंतालीस, तो पंद्रह पंजे पिचहत्तर की पांच हासिल का सात, और पंद्रह चौक साठ, साठ और सात सड़सठ, ये हो गया दो सौ पचास बराबर में एल टू, यानी कि प्लस में एल टू। अब मैं छह सौ पचहत्तर में से यदि मैं दो सौ पचास को घटा दूं, क्योंकि घटाना ही पड़ेगा, तो पांच का पांच बच जाएगा, सात में से पांच गई दो बच गई, और चार छह में से आ, दो गई तो चार बच गई, तो four twenty five, चार सौ पच्चीस। Option A is the right answer. उम्मीद करता हूं ये बड़ा दिलचस्प क्वेश्चन समझ में आ गया होगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि एक रेलगाड़ी पच्चीस, एक रेलगाड़ी के 25 डिब्बे हैं, प्रत्येक डिब्बा 8 मीटर लंबा है, इंजन की लंबाई 25 मीटर है, प्रत्येक डिब्बे तथा डिब्बे के इंजन के बीच अंतर कितना है, 1 मीटर है। यानी कि उसने पूरी रेलगाड़ी को टुकड़े में बोल दिया, डब्बे डब्बे इतने, इंजन इंजन इतना, इंजन और इनके बीच में गैप इतना, यानी कोई पूरी रेलगाड़ी को उसने टुकड़े में आपको जानकारी दे दी। क्यों दी अभी बताऊंगा। रेलगाड़ी की गति 45 किलोमीटर प्रति घंटा है, हमको Speed पता चल गई।
एक किलोमीटर लंबे पुल को पार करने में रेलगाड़ी को कितना समय लगेगा? सर यहां पर कॉन्सेप्ट लगेगा S is equals to L plus P upon T। क्यों लगेगा? क्योंकि सर यहां पर प्लेटफॉर्म की लंबाई वाले प्लेटफॉर्म की लंबाई भी दी गई है, तो प्लेटफॉर्म क्रॉस करने में ये कॉन्सेप्ट लगता है। लेकिन एक बात तर्क समझो, उसने प्लेटफॉर्म की लंबाई तो आपको सीधी दे दी है क्या, एक किलोमीटर, लेकिन उसने आपको Train की लंबाई सीधे सीधे नहीं दी, उसने टुकड़े टुकड़े में दी। इंजन इतना बड़ा, डब्बे इतने बड़े, इतने डब्बे हैं, तो सबसे पहले आपको Train की लंबाई निकालनी पड़ेगी। तो कैसे निकालोगे, ध्यान देना। टोटल 25 डिब्बे हैं और एक डिब्बा 8 मीटर का है, तो हम कहेंगे 25 डिब्बे गुणा में 8, तो 200 200 मीटर, यानी 200 मीटर के तो पूरे डिब्बे हो गए, सिर्फ डिब्बे डिब्बे की लंबाई। फिर इसके बाद में इंजन की लंबाई 25 मीटर है, तो ये 25 मीटर भी मैंने इसमें जोड़ दिया, एक इंजन है। इसके बाद में प्रत्येक डिब्बे तथा डिब्बे से इंजन के बीच का अंतर कितना है, एक मीटर। ध्यान दो, गैप, आप Train में जब यदि बैठे हो तो आपको मालूम होगा दो डिब्बों के बीच में गैप होता है और इंजन और डिब्बे के बीच में भी गैप होता है। तो उसने बोला एक अंतर यानी कि जो गैप है वो एक मीटर का है। तो आप बोलोगे सर कितने हैं इसमें, तो आप क्या करोगे सर 25 और एक इंजन 26, तो आप बोलोगे इसमें 26 जोड़ दो। गलत हो जाएगा भाई, गलत क्यों हो जाएगा, ध्यान दो। अभी मैं आपको एक लॉजिक बताता हूं, यहां पर आपको गैप कितने हैं वो पता करना है। तो देखो मान के चलो कि ये दो डिब्बे हैं, तो इनके बीच में गैप कितना हुआ, एक। यदि यहां पर तीन डिब्बे हैं तो गैप कितना हुआ, एक और एक दो, यानी कि तीन डिब्बे होते हैं तो दो गैप होता है। यदि मैं एक और डिब्बा बढ़ा दूंगा तो एक गैप और बढ़ जाएगा। मतलब आप ये देख रहे हो जितने डिब्बे हैं उससे एक कम गैप है। तो आपको ध्यान रखना है यहाँ पर टोटल डब्बे कितने हैं, डब्बे और इंजन मिला के 26 हैं, तो 26 में से एक घटा दोगे तो आपको पता चल जाएगा कि 25 गैप हैं पूरे, और एक गैप एक मीटर का, तो 25 गैप कितने के हो जाएंगे, 25 मीटर के। ये जो बनाया है इसको आप कर लेना बाद में यदि उतारना हो तो। तो ये 25 मीटर क्या आ गया, इनके सबके बीच का अंतर का लंबाई का योग। अब मैं इन सबको जोड़ देता हूं, इससे Train की लंबाई कंप्लीट हो जाएगी। तो पांच और पांच दस, दो दो चार और एक पांच, और ये हो गया दो। तो सर 250 मीटर, यानी 25 25 50 भी बोल सकते थे, 250 मीटर लंबी क्या है सर? सर ये 250 मीटर लंबी जो है वो Train है। क्या पता मैं शायद पीछे था तो देख नहीं पाए होगे। ये 250 मीटर लंबी Train है। अब मुझे सब कुछ मिल चुका है, तो सर मैं Train की जो है वो गति रख दूंगा 45 किलोमीटर प्रति घंटा, तो ये हो गया सर 45 किलोमीटर पर आवर।
इसके बाद में सर Train की लंबाई मुझे पता चल गई है 250, सर प्लेटफॉर्म की लंबाई है एक किलोमीटर, तो भैया एक सीधे मत रख देना, एक किलोमीटर है और एक किलोमीटर में होता है एक हजार मीटर, तो ये हो गया एक हजार मीटर। बटा में यहाँ पर क्या हो जाएगा वो समझ लीजिए। तो यहाँ पर बटे में समय रखना है, समय कितना लग रहा है, तो समय है बोले सर पूछ ही रहा था आप क्या निकाल रहे हो, अरे सर समय ही पूछ रहा है, कोई बात नहीं टी रख देंगे। अब यहाँ पर ध्यान देना, ये 250 और 1000 क्या है मीटर, और 45 क्या है किलोमीटर प्रति घंटा, तो इसमें मैं गुणा किसका करूंगा, बड़े से छोटा, तो छोटा ऊपर आया और पांच बटा अठारह। अब मैं इसको सॉल्व कर दूंगा और टी का मान निकाल लूंगा। तो मैं इसको सॉल्व करता हूं, देखो आ, मैंने 9 से काटा, 9 दूनी अठारह और नापा पैंतालीस, तो ये कितना हो गया पच्चीस बटा दो, बराबर में ये एक हजार और ये दो सौ पचास, तो ये हो गया बारह सौ पचास और बटा में क्या हो गया टी, पच्चीस से काटा पच्चीस पंजे एक सौ पचास, आ गया समझ में, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस सॉरी। अब यहाँ पर क्या बचा, तो यहाँ पर टी और ये दो और ये पचास गुणा हो जाएंगे तो कितने हो गए सौ, तो ये सौ क्या हो गए सेकेंड। तो कहीं पर सौ सेकेंड कहीं ऑप्शन दिख रहा है क्या, देखें क्या, नहीं सर सौ सेकेंड तो कहीं पर ऑप्शन नहीं दिख रहा, मिनट और सेकेंड, मिनट और सेकेंड। तो अब ध्यान दो, ये जो सौ सेकेंड है इसको हम दो भागों में बांटेंगे, जो मैंने थोड़ी देर पहले ही किया था। इसमें एक जो होगा वो साठ सेकेंड होगा और एक जो होगा वो चालीस सेकेंड। इस साठ सेकेंड को मैं क्या कहूंगा, एक मिनट। तो प्रश्न में कहीं पर दिख रहा है क्या एक मिनट चालीस सेकेंड? बिल्कुल दिख रहा है, कहीं पर क्या बी ऑप्शन पे दिख रहा है एक मिनट चालीस सेकेंड, इसका क्या हो जाएगा आंसर आ जाएगा। अच्छे से समझ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक Train में बत्तीस डिब्बे हैं, फिर से वही वाली बात है, वो Train की लंबाई नहीं दे रहा है आपको, एलिमेंट दे रहा है। प्रत्येक डिब्बा बहत्तर मीटर लंबा है, ओके। इंजन की लंबाई नब्बे मीटर है, ठीक है। Train साठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही है, Train की गति दे दी। नौ सौ मीटर लंबे पुल को पार करने में उसे कितना समय लगेगा? तो आप ध्यान देना, इसको केयरफुली करना, मैं आपको समझा रहा हूं कैसे। पहले तो आपको कॉन्सेप्ट पता है कि S is equals to L plus P upon upon T। Sorry. अब यहां पर सबसे पहले तो आपको मालूम है कि प्लेटफॉर्म की जो है लंबाई आपको दी हुई है, पुल की लंबाई कितनी दी है नौ सौ। आपको Train की लंबाई पता करनी है। इस बार उसने गैप नहीं दिए, सीधे उसने बोला सर बत्तीस डिब्बे हैं और एक डिब्बा बहत्तर का है, तो यहां से आपको कुल लंबाई मिल जाएगी डिब्बों की, और इंजन की लंबाई दी है नब्बे, तो जो भी आएगा मान उसमें हम नब्बे को क्या कर देंगे, जोड़ देंगे।
तो देखो बहत्तर और बत्तीस को हम गुणा करेंगे, आप अपने हिसाब से कर लेना, दो दूनी चार, फिर मैंने करा चार, सात दूनी चौदह और तीन दूनी छः, है ना। मैं इसलिए ये करवा रहा हूं आपको इस तरीके से कि आप लॉजिक समझ जाओ। चलो मैं आपको सिखाई देता हूं, यदि आप ध्यान दें तो ठीक है, नहीं तो आप कर लेना इस प्रश्न को, मैं अपने हिसाब से कर। सबसे पहले मैं क्या करूंगा, इस पहले कॉलम को मल्टीप्लाई करूंगा, समझ रहे हो ना, इस तरीके से। देखो मैं आपको ये डॉट मेथड से सिखाता हूं और बड़ी दिलचस्प चीज है। पहले मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई करूंगा, एक लाइन में आंसर आ जाएगा। देखो दो दूनी चार, तो ये चार लिख दिया, पहला कॉलम गुणा। फिर मैं क्या करता हूं, दोनों कॉलम को क्रॉस में गुणा करता हूं, तो ये क्रॉस में कैसे होगा, सात दो से गुणा हो जाएगा चौदह और तीन दूनी छह, तो ये कितना हो गया बीस। अब ये पीछे वाले अंक को मैंने बी दो लिख दिया, यहाँ पर जीरो लिख दिया और ये दो हासिल का चला गया। आखिरी में क्या करूंगा, आखिरी कॉलम को गुणा कर दूंगा, तो सात तिया इक्कीस, इक्कीस और हासिल का जोड़ देना, इक्कीस और दो तेईस, तो ये क्या आ गया तेईस सौ चार, है ना। एक ही कलर में लिख देता हूं मैं, इसका कैलकुलेशन आया तेईस सौ चार। तो तेईस सौ चार ये कुल लंबाई किसकी आ गई, पूरे पूरे डिब्बों की, और ये इंजन की। तो इसको जब हम जोड़ देंगे फोर, ये हो गया नाइन, ये हो गया थ्री, ये हो गया टू, तो ये हो गया four twenty three forty nine ninety four. तो ये जो Train की लंबाई आई है इसको मैं यहां रख दूंगा, तो ये हो गया टू थ्री नाइन फोर। अब इन दोनों को मैं जोड़ दूंगा और यहां पर मुझे बताया गया है कि Train की जो गति है वो साठ किलोमीटर प्रति घंटा है, तो sixty into five by eighteen करूंगा, इन दोनों को जोड़ूंगा तो नौ, ये चार का चार आ जाएगा, नौ का नौ आ जाएगा और नौ और तीन बारह की दो हासिल का एक, दो और एक तीन बटा में टी। अब ध्यान दो, ये कैलकुलेशन मैं आप पे छोड़ रहा हूं, वो इसलिए छोड़ रहा हूं क्योंकि ये time कंज्यूमिंग होगी, इसमें स्पेसिफिक आंसर ला करके मुझे आप कमेंट करके बताना, ऑप्शंस दिए हुए हैं पूरा, सिर्फ आपको ये टी का मान निकालना है जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको सिखाया था। कैलकुलेशन कर लेना, ये पूरा नंबर अपने आप में कट जाएगा और टी का एक वैल्यू आएगा, आप मुझे कमेंट करना, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं ये प्रोसेस समझ गए होंगे आप। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि 200 मीटर लंबी रेलगाड़ी 300 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 25 सेकेंड में पूर्णतः पार कर लेती है, तो रेलगाड़ी की गति क्या है? बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, प्लेटफॉर्म वाला लगेगा L plus P upon T, तो मैं बहुत तेजी से कर रहा हूं इसको। Train की लंबाई कितनी दी हुई है, 200, ओके।
तो Train की लंबाई कितनी दी हुई है? 200। एक लंबी रेलगाड़ी है, 300 मीटर लंबा प्लेटफॉर्म है, 300 और बटा में 25 सेकंड में पार करती है, 25 सेकंड रख दिया। तो यहाँ पर हो गया कितना? 300, 200, 500, 500 बटा 25 हो गया। ओके, अब आप इसको कैंसिल कर दो, 25 दूनी 50, तो ये आ गया 20 मीटर पर सेकेंड, मात्रक किलोमीटर पर आवर में है, तो 20 को आप किससे गुणा कर दोगे? अठारह बटा पांच से। क्यों? छोटे मात्रक से बड़े मात्रक में बड़ी राशि ऊपर आती है। पांच चौक बीस, अठारह चौक बहत्तर, सेवेंटी टू किलोमीटर पर आर कहीं दिख रहा है क्या? यस, ऑप्शन सी पर दिख रहा है। ठीक है, ये मैंने तेजी से इसलिए करा क्योंकि बहुत बेसिक क्वेश्चन है, हम पहले से करते आ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 300 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी चौवन किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है, उसे पुल को पार करने में 40 सेकेंड लगते हैं, तो पुल की लंबाई बताओ। फिर से मैं तेजी से करूंगा, S L plus P upon T. Train की चाल आपको दी हुई है चौवन किलोमीटर प्रति घंटा, 54। Train की लंबाई आपको दी हुई है 300 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी है, प्लेटफॉर्म आपसे पूछ रहा है, 40 सेकंड में पार करती है, 40 रख दिया। इस चौवन को मैं कन्वर्ट कर दूंगा पांच बटा अठारह, क्यों? क्योंकि मेरे पास Train की लंबाई मीटर में दी हुई है, है ना, तो मुझे प्लेटफॉर्म की लंबाई भी मीटर में पता चलेगी। अठारह तिया चौवन, पांच तिया पंद्रह, तो ये हो गया पंद्रह गुणा में चालीस बराबर में तीन सौ, प्लस में क्या हो जाएगा पी, पंद्रह चौक साठ माइनस में तीन सौ बराबर में पी, तो प्लेटफॉर्म की लंबाई आ गई तीन सौ मीटर। कहीं पर दी है क्या? यस, ऑप्शन बी। ठीक है, अब इससे तेज और क्या कर सकता है कोई? ठीक है, गति चाहिए तो गति भी मिलेगी, लेकिन कॉन्सेप्ट के हिसाब से। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्रमशः 121 मीटर और 99 मीटर लंबी दो रेलगाड़ियां एक ही दिशा में क्रमशः 60 किलोमीटर प्रति घंटे और 40 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही हैं। कितने सेकंड में एक रेलगाड़ी दूसरी रेलगाड़ी को पार कर जाएगी? अब इस कॉन्सेप्ट को मैं यूनिवर्सल मास्टर कॉन्सेप्ट से करूंगा। कैसे? क्योंकि यहां पर दोनों ट्रेनों की लंबाई भी दी है और दोनों की चाल भी दी है, तो मैं यहां पर कहूंगा S one plus minus S two L one plus L two upon T. ये मैं लिख के इसलिए बताता हूं ताकि आपको लॉजिक समझ में आए, मैं वैल्यू भी सीधे पुट कर सकता हूं। तो यहाँ पर आपको S1 और S2, S2 दिया हुआ है, देखो 60 किलोमीटर प्रति घंटा और 40 किलोमीटर प्रति घंटा, तो एक मैंने 60 रख दिया, एक मैंने 40 रख दिया। ठीक है, Speed वन Speed टू। अब आपका प्रश्न है कि प्लस लगेगा या माइनस लगेगा, तो यहां पर ध्यान दें, हम शब्द को समझे कि उसने कहा एक ही दिशा में, तो जब भी एक ही दिशा होती है तो हम चिन्ह कौन सा लगाते हैं, माइनस का, और ये मात्रक किस में जाएगा, किलोमीटर पर आवर में, ध्यान देना। इसके बाद में L1 और L2 आपको दिया है क्या, हाँ 121 और 99, तो 121 पहले की लंबाई, 99 दूसरे की, और आपसे पूछा एक दूसरे को पार करने में कितने सेकेंड लेगी, तो time आपको पूछ रहा है।
अब आप इसमें गुणा कर दोगे पांच बटा अठारह से, क्यों? क्योंकि किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में बदलना पड़ेगा, क्योंकि आपको ट्रेनों की लंबाई मीटर में देके रखी हुई है। तो अब आप इसको घटाओगे तो बीस, पांच बटा अठारह बराबर में इसको जोड़ोगे तो यहाँ पर ये जुड़ने पर होगा नौ और एक दस की शून्य हासिल का एक, नौ और दो ग्यारह और एक बारह की दो हासिल का एक, एक और एक दो बटा में टी। अब आप इसको कैंसिल करने की कोशिश करोगे तो कर सकते हो, बीस से ये दो सौ बीस ग्यारह बार कटेगा और टी का वैल्यू क्या आएगा, तो बोले सर एक सौ, सॉरी अठारह में ग्यारह को गुणा करेंगे और पांच से काटेंगे, ये आएगा टी। अब आप इसको सॉल्व करने की भूल मत करना, क्यों? क्योंकि देखो सभी ऑप्शंस क्या है, एब्सोल्यूट है, और आपको एक ऑप्शन दिया है नन, ठीक है। अब यहां पर आप देखोगे कि अठारह पांच से भी नहीं कटता और ग्यारह से भी नहीं कटता, मतलब कोई भी आंसर पूर्ण आंसर नहीं आ सकता, ना तो ए ऑप्शन है, ना बी है, ना सी है, तो ऑप्शन क्या आ जाएगा, डी। कैसे आया समझ गए? कैलकुलेशन हर बार करने की आवश्यकता नहीं है, बुद्धि का इस्तेमाल करो, दिमाग का इस्तेमाल करो, तो आंसर अपने आप आ गया, पूरा कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं थी, क्योंकि यहाँ पर एब्सोल्यूट आंसर कहीं आ ही नहीं रहा है और पांच किसी से कट, पांच किसी को काट भी नहीं रहा है, मतलब एब्सोल्यूट नहीं आंसर आएगा, दशमलव में आएगा, तो नन आंसर आ गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अड़सठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही एक 50 मीटर लंबी Train उसी दिशा में 50 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही 75 मीटर लंबी Train एक दूसरी Train को कितने समय में पार करेगी? ओके, वही वाला कॉन्सेप्ट है कि अड़सठ अड़सठ किलोमीटर प्रति घंटा एस हो गया, 50 मीटर लंबी Train है ये एल वन हो गया, इसके बाद में 50 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही है तो ये एस टू हो गया, और ये पचहत्तर मीटर लंबी Train है तो ये एल टू हो गया। तो भाई अब मैं सीधे वैल्यू पुट करता हूं, तो ये अड़सठ पहली हो गई, दूसरे 50 किलोमीटर प्रति घंटा है 50 रख दिया, किस दिशा में चल रही है तो देख लो उसी दिशा में, यानी कि माइनस कर दिया बराबर में। अब पहली Train की लंबाई कितनी हो गई 50, दूसरी Train की लंबाई हो गई 75, और कितने समय में पार करेगी टी, अड़सठ में से 50 गया तो 18, और इसको मैंने पांच बटा अठारह से गुणा कर दिया, पिचहत्तर पचास एक सौ पच्चीस बटा में टी, अठारह से अठारह कैंसल, पच्चीस बार कैंसल, तो टी बराबर पच्चीस सेकेंड। आया समझ में? तो भैया Speed चाहिए तो Speed भी हमारे पास में, ऐसी बात नहीं है, लेकिन पहले कॉन्सेप्ट तो समझ लें। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है ना, उम्मीद करता हूं ये समझ गया हो, समझ गए होंगे आप लोग।
अगला क्वेश्चन है, एक साइकिल चालक एक स्थान से दूसरे स्थान की दूरी एक घंटा 20 मिनट में तय करता है। तो थोड़ा सा समय के रूप में थोड़ा विशेष ध्यान देना, यहाँ पर उसने एब्सोल्यूट time नहीं दिया, मिनट और घंटे, घंटे और मिनट ऐसे करके दिया। यदि वह 18 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से साइकिल चलाता है तो वह तो उन दोनों स्थानों के बीच की दूरी क्या है। दूरी आपको किलोमीटर में निकालना है तो सभी खेल बड़े मात्रक में होगा, ध्यान देना। चाल बराबर दूरी बटा समय। हमें पूरा समय दिया एक घंटा, एक घंटा बीस मिनट। अब ध्यान देना, एक घंटा बीस मिनट यानी साठ मिनट प्लस बीस मिनट, एक घंटे में साठ मिनट और बीस मिनट, तो टोटल कितने हो गए अस्सी मिनट। अब आपको मिनट से कोई काम नहीं है तो आप इसको किसमें बदलोगे, घंटे में। तो यहां पर अस्सी बटा साठ, ये किसमें आपने इसको बदल दिया, घंटे में। अब आप पूछो कि सर आपने साठ का डिवाइड क्यों करा, क्योंकि मैंने पहले ही बताया है कि एक घंटा बराबर साठ मिनट, तो एक मिनट बराबर एक बटा साठ, तो कितना अस्सी मिनट, तो अस्सी मिनट निकालने के लिए अस्सी बटा साठ घंटा हो जाएगा। अब यहाँ पर time का मेरे को वैल्यू पता चल गया अस्सी बटा साठ। इसके बाद में मुझे कहा गया अठारह किलोमीटर प्रति घंटे की गति है, तो एस की जगह मैंने अठारह रख दिया, डी मुझसे पूछ रहा है और इसकी जगह पर मैंने अस्सी बटा साठ रख दिया। उम्मीद करता हूं कि आप समझ गए होंगे। अब डी निकालना है, मैंने इसको छेड़ा छाड़ा नहीं अभी, तो ये हो जाएगा अस्सी बटा साठ गुणा में अठारह। अब इसको आप सुविधा से काट दो और क्या अपनी, तो ये मैंने बीस से काटा चार बार और बीस से काटा मैंने कितनी बार, तीन बार, ठीक है। और फिर मैंने क्या करा, तो फिर मैंने इसको काटा तीन से कितनी बार, छह बार, तो छह चौक चौबीस, ट्वेंटी फोर किलोमीटर। कहीं दिख रहा है क्या? हाँ बोले ऊपर दिख रहा है बी, बी ऑप्शन पे, twenty four kilometre is the right answer. अब मैं थोड़ा सा तीस सेकेंड <clears throat> जब तक आप प्रश्न पढ़ लो। हम्म तो देखो, एक Train यदि रुके नहीं तो उसकी गति 80 किलोमीटर प्रति घंटा है, ठीक है, लेकिन वह 560 किलोमीटर की दूरी 8 घंटे में तय करती है, तो उसे प्रति घंटे कितना रुकना पड़ता है। अब देखने वाली बात यह है कि 560 किलोमीटर की दूरी है और यदि वो नहीं रुकती है तो उसकी गति कितनी है, 80 किलोमीटर प्रति घंटा।
आठ घंटे में तय कर रही है। कब? लेकिन वह 560 किलोमीटर की दूरी को आठ घंटे में तय कर रही है, इसका मतलब वो रुक रही है। कैसे रुक रही है? यदि 560 किलोमीटर की दूरी को वो नहीं रुके तो 80 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलेगी। तो मैंने किया क्या, S is equals to D upon T. ये देखो S क्या दिया हुआ है उसने, चाल दी है 80 किलोमीटर प्रति घंटा, कितना दूरी कितना दिया है उसने 560 और 80 दिया है चाल। तो मैंने time निकाल लिया, यहां से time कितना निकलेगा, तो ये जीरो से जीरो कैंसिल और आठू सातू छप्पन, ये हो गया सात घंटा। तो आप कहोगे सर यदि वो नहीं रुकेगी तो वो सफर को सात घंटे में तय कर लेगी, लेकिन वो तय कितने में कर रही है, आठ घंटे में तय कर रही है। इसका मतलब वो रास्ते में कुछ ना कुछ रुक रही है। अब आपको पता करना है कि वो प्रति एक बार जब वो रुकती है तो वो कितना मिनट रुकती है, क्योंकि आपसे आंसर वही पूछा है। तो अब आप इस बात को ध्यान दीजिए, ये है सात घंटा, ये है आठ घंटा, मतलब इनके बीच का अंतर जो है एक घंटा है, और ये एक घंटा कुल मिलाकर के आपको दिया गया है, जोड़ करके सारे गैप को जोड़ करके आपको बोला कि एक घंटा लग रहा है। अब आप ये करो कि इस एक घंटे में से टुकड़े कर दो कि प्रति एक बार रुकने पर वो कितना मिनट रुक रही है। तो अब आप इसके लिए क्या करोगे, इस एक घंटे को हम कहेंगे साठ मिनट, और इस साठ को मैं डिवाइड किससे करूंगा उससे समझ में आ जाएगा कि क्वेश्चन कैसे हुआ है। इसको मैं डिवाइड कर रहा हूं सात से, समझना ठीक है। इसको मैं डिवाइड किससे कर रहा हूं, सात से, तो इसको मैंने सात से काटा, सातु आठू छप्पन, आठ बार कट गया, बच गया कितना चार और बटा में सात। ये आंसर आ गया आपको मिनट में। तो आप कहोगे सर सात बार क्यों डिवाइड करा, ध्यान दो वो पूरे सफर को आठ घंटे में तय कर रही है, इसका मतलब कि वो टोटल सात बार रुकी है। कैसे, ध्यान दो, ये रहे सेगमेंट, ये दो सेगमेंट के बीच में वो एक बार रुकती है, ये दो सेगमेंट के बीच में फिर दूसरी बार, फिर ये तीसरी बार, तो इसका मतलब जितने सेगमेंट होंगे उतने में वो रुक, आठ घंटे के सफर में वो आठवें घंटे जब सफर खत्म कर देगी तब थोड़ी रुकेगी, तो इसके पहले वो कितनी बार रुकी होगी, सात बार, इसीलिए मैंने सात से डिवाइड करा। तर्क समझ गए होंगे आप लोग, क्योंकि वो जब आखिरी वाले सेगमेंट पे आएगी तो वो उसके बाद वाला हिस्सा थोड़ी मैं काउंट करूंगा, इसलिए गलती मत करना कि सीधे आठ से डिवाइड कर दो आप साठ को। आपको जो साठ है उसको सात से डिवाइड करना होगा। क्यों करना होगा, क्योंकि टोटल आठ घंटे के सफर में वो पहले सात घंटे रुकी होगी और जब वो सफर अंत में जब आठवें घंटे पे आएगा तब उसका सफर वहां खत्म हो चुका है, तो इसलिए सात से डिवाइड करने का लॉजिक ये था। तो प्रति एक बार रुकने पर वो आठ से ही चार बटा सात मिनट रुकेगी, ये इसका सही आंसर था। तो उम्मीद करता हूं कि आप लॉजिक समझ गए होंगे। Option B is the right answer. अच्छा लॉजिकल क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक व्यक्ति अपने कार्यालय 10 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से तथा चला तथा कार्यालय तीन मिनट देर से पहुंचा। तो ऐसे क्वेश्चन हमने पहले कभी किए हैं। दूसरे दिन उसने अपनी गति दो किलोमीटर प्रति घंटे से क्या कर ली, बढ़ा ली, तो दो मिनट वो क्या हो गया, पहले पहुंच गया। तो कार्यालय की दूरी कितनी है? तो ये कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया था। इसमें मैंने आपको कहा था कि ये 10 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल है और उसने बाद में अपनी चाल को 2 किलोमीटर प्रति घंटे से क्या किया है, बढ़ाया है। तो मैंने आपको कहा था चालों का गुणनफल 10 और 12, 12 कैसे आ गया, 2 किलोमीटर बढ़ाया तो दूसरे दिन उसकी चाल हो गई 12 किलोमीटर प्रति घंटा। नीचे मैंने कहा था चालों का अंतर यानी दो भी जो भी चाल है उनको घटा देना, गुणा में समय का अंतर जोड़ देना। तो पहले वाला समय का अंतर कितना है दो, ये पहले वाले समय का अंतर है तीन मिनट और बाद वाले समय का अंतर है दो मिनट, तो इन दोनों को जोड़ देना, तो ये तीन और दो पांच बटा में साठ। ये मैंने पिछले वीडियोस में करवा चुका हूं इसलिए मैं इसको तेजी से करवाऊंगा, ठीक है। दस गुणा में बारह बटा में दो गुणा में पांच बटा में साठ। अब इसको आप कैंसिल कर दोगे, बारह पंजे साठ, पांच से पांच कैंसिल और ये दो से ये पांच कैंसिल, तो पांच किलोमीटर इसका आंसर आ जाएगा। Option B is the right answer, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट मैं करवा चुका हूं तसल्ली से, इसलिए मैं इसको लंबा नहीं खींचूंगा। हाँ, ये क्वेश्चन में गड़बड़ थी इसलिए मैंने इसको कैंसिल कर दिया है, काट दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा वो देख लेते हैं। अरे कहाँ रह गया भाई, आ, भाई साहब बहुत शानदार क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत शानदार क्वेश्चन है और बड़ी तसल्ली से मैं आपको करवाऊंगा इसको। आ, इसलिए तसल्ली से करवाऊंगा क्योंकि क्वेश्चन की लेंथ आप देख सकते हो और लॉजिकल भी है। और यदि आप चाहो तो शांति से वीडियो को रोक करके इस क्वेश्चन को पढ़ लो, मन से ट्राई कर लो, कोशिश कर लो, ताकि आप जब कुछ सीखो तो आपको लगे कि हाँ ये चीज़ सही बात है। तो ध्यान देना कि ये प्रश्न में क्या कहा गया कि एक दिन एक व्यक्ति सुबह सात बजे नौ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से यानी चाल से साइकिल द्वारा अपने किसी संबंधी से मिलने के लिए चला गया। कुछ दूर जाने के बाद उसकी साइकिल खराब हो गई जिससे वह वहीं पर रुक गया। तो अभी तक जो प्रश्न पड़ा उसको मैं आपको समझा देता हूं कि ये उस आदमी का है घर और यहां से वो कितने बजे निकला है, सुबह सात बजे। अब वो घर से कुछ दूरी पर गया, उसकी साइकिल खराब हो गई और वो पेड़ के नीचे क्या हो गया, बैठ गया। समझ रहे हो?
तो ये वो पेड़ के नीचे क्या हो गया, बैठ गया और यहाँ पर उसकी साइकिल खराब हो गई। हमें नहीं मालूम कितनी दूरी पर हुई है, लेकिन हमने माना कि घर से डी दूरी पर उसकी साइकिल खराब हुई थी और वो यहाँ पर आकर के बैठ गया। और जाते वक्त उसने हमें कहा है कि उसकी स्पीड 9 किलोमीटर प्रति घंटा है, यानी कि 9 के एम पी एच उसकी स्पीड है। अब उसके बाद में हमसे कहा गया, यहाँ तक का क्वेश्चन हमने कंप्लीट कर लिया, ये वो पेड़ के नीचे बैठा है ऐसा समझ लेना है, उसकी साइकिल खराब हो गई जिससे वो वहीं रुक गया तथा 35 मिनट आराम करने के बाद, तो यहाँ पर उसने कितना आराम करा है, 35 मिनट, यानी 35 मिनट वो नहीं चल रहा था, वो खड़ा था। 35 मिनट आराम करने के बाद वो 3.5 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से पैदल चलकर 1 बजे अपराह्न यानी दोपहर में अपने घर वापस आ गया। तो भाई उसकी साइकिल खराब हो गई तो उसने कंधे पे उठाई, साइकिल को कंधे पे उठा करके वो वापस 3.5 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से वापस आ गया। और वो कितना दूरी फिर से तय करा उसने, डी दूरी तय करा, क्योंकि जितना गया था उतना वापस आ गया। तो उसने पूछा है हमसे कि घर से कितनी दूरी चलने के बाद उसकी साइकिल खराब हो गई थी, मतलब वो हमसे ये डी का वैल्यू पूछ रहा है। तो क्वेश्चन का तासीर तो मैंने आपको समझा दिया, अब ये क्वेश्चन होगा कैसे, इसके लिए आपको बहुत अच्छे से ये बात का ध्यान रखना है कि मैंने जो पिछले क्वेश्चंस आपको करवाए हैं उनको यदि आप तर्क से समझते आए हो तो ये क्वेश्चन में दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि इस प्रश्न, इस को, इस कॉन्सेप्ट में एक विशेष कॉन्सेप्ट लग रहा है कि कोई व्यक्ति जितना जा रहा है उतना वापस आ रहा है और आपको दो चाल दी हुई है। तो यदि कोई दिल से मेहनत करते हुए आ रहा होगा, ज्यादा छोटा हो गया, एक मिनट में क्या है जगह बना रहा हूँ, यस, तो मैंने हम्म, ये इसको यहाँ प्लेस कर दिया, उम्मीद करता हूँ कि आपको दिख रहा होगा अभी तक जो बनाया है। और अब मैं आपको यहाँ पर ये क्वेश्चन करके बताता हूँ जो कि इस आधार पे होगा कि आपको औसत चाल मालूम होनी चाहिए। औसत चाल जो होती है वो होती है कुल दूरी बटा कुल समय, और औसत चाल एक विशेष कॉन्सेप्ट में होती है two times of S one S two upon S one plus S two. तो आप कहेंगे सर ये क्या है, तो मैंने ये बताया था आपको, जब स्पेशल कंडीशन लगती है कि एक व्यक्ति जितना जा रहा है उतना वापस आ रहा है और दो चाल दी है, तो आपको औसत चाल इस कॉन्सेप्ट से मिल जाती है। अब यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, आपको दूरी निकालनी है, तो वो कुल दूरी कितनी चला, तो वो कुल दूरी चला टू डी। तो आप कहोगे टू डी क्यों, गया और वापस आया। अब आप कहोगे सर कुल समय कितना है, तो देखो सुबह सात बजे गया था और शाम दोपहर एक बजे वापस आया है, ये प्रश्न में लिखा हुआ था एक बजे दोपहर में। अब ध्यान दीजिए वो चला कितना, तो यहां पर ध्यान दीजिए छह अरे भाई चल जा, हाँ, ओ हो हो हो, गड़बड़ नहीं हो जाए। हाँ, छः घंटा, छः घंटा चला है वो। अब छः घंटे में वो पूरा छः घंटा नहीं चला, वो पैंतीस मिनट आराम भी करा उसने। तो आपको इसको पहले तो समय को कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो पैंतीस मिनट को आपको घटाना है तो पहले तो आप छः को साठ से गुणा करो तो ये बन गया तीन सौ साठ मिनट। और तीन सौ साठ मिनट में से पैंतीस मिनट वो नहीं चला तो कितना चला, तीन सौ पच्चीस मिनट चला वो। तो आपके पास कुल समय कितना आ गया, तीन सौ पच्चीस मिनट। ध्यान देना ये मिनट में आया है, तो ये मिनट में आया है तो इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा आपको घंटे में, बाद में करेंगे लेकिन अभी मैं वैल्यू पुट कर रहा हूं, है ना। ये हो गया टू टाइम्स एस वन, क्योंकि ये भी औसत चाल ही होता है, ये विशेष कॉन्सेप्ट है तभी ये क्वेश्चन हो पाएगा। तो एस वन की वैल्यू आपको कितनी दी हुई है, नौ किलोमीटर, तो ये नौ रख दिया। और एस टू की वैल्यू कितनी दी है, थ्री पॉइंट फाइव, नीचे नौ और थ्री पॉइंट फाइव को मैंने जोड़ देना है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर जगह बना रहा हूं, ध्यान देना सॉल्व करने के लिए। इसको मैं कन्वर्ट कर रहा हूं किसमें, घंटे में। तो यहां पर क्यों घंटे में, क्योंकि 9 और 3.5 मुझे किलोमीटर प्रति घंटे में दिया है और जो मुझे आंसर पूछे जा रहे हैं वो किलोमीटर में पूछे जा रहे हैं। तो मैंने इसको साठ से डिवाइड कर दिया, तो मैंने इसको कन्वर्ट कन्वर्ट कर दिया घंटे में। अब ध्यान देना, इसको पूरा सॉल्व करना है बस और कुछ नहीं, और उसी में आपने जीत हासिल कर ली तो काम हो जाएगा। ये साठ पलट के ऊपर चला जाएगा, नीचे रह जाएगा 325 बराबर में two into nine into three point five divided by नौ और तीन दशमलव पाँच बारह दशमलव पाँच, ये दशमलव से दशमलव कैंसिल हो गया। आगे बढ़ेंगे, एक मिनट है ना, धीरे धीरे मैं सॉल्व कर रहा हूं। अब मैं 25 से काटता हूं तो 25 पंजे 125, मैं 25 से काटता हूं तो 25 एकम 25 और बच गया कितना, सात पच्चीस तिया पिचहत्तर। ध्यान देना है, देखो ये ऊपर वाले दो से मैंने ऊपर वाला दो कैंसिल कर दिया। अब मैं और क्या कर सकता हूं, मैं ये कर सकता हूं कि पांच से काट सकता हूं, तो पानु सातु पैंतीस और पांच से काटूंगा तो ये बारह बार कैंसिल हो जाएगा। अब मैं इसको नौ से भी नौ को भी कैंसिल कर रहा हूं, तो तीन तिया नौ, तीन चौक बारह, ठीक है। अब मैं इसको थोड़ा सा जगह बना ले रहा हूं ताकि कंफ्यूजन ना हो। अब बची हुई चीज क्या है, मैं गोला मार देता हूं। ये चार बचा है, यहाँ सात बचा है, यहाँ तीन बचा है, ये पांच बचा है और ये तेरह, और ये डी पता करना है। तो ये देखो डी बराबर three into seven into thirteen, okay, three into seven into thirteen divided by ये फोर और ये फाइव इधर नीचे आ जाएगा, तो ये हो जाएगा फोर इंटू फाइव।
अब मैं इसको आगे बढ़ाता हूं, ठीक है, इतनी ही राशियां बची थी, तो ये हो जाएगा सात तिया इक्कीस गुणा में तेरह बटा में पांच चौक बीस। अब इक्कीस को मैं तेरह से गुणा कर रहा हूं, तेरह को इक्कीस से, तो तेरह एकम तेरह की तेरह की तीन हासिल का एक, तेरह दूनी छब्बीस, छब्बीस और एक सत्ताईस, बटा में कितना हो गया बीस। अब मैं इसको कैंसिल कैसे कर रहा हूं, मैं बीस से नहीं काटूंगा, मैं इसको दो से काटूंगा, यानी कि इसको आधा करूंगा। तो ध्यान देना मैं आधा कैसे कर रहा हूं, ये दो सौ तिहत्तर है, दो सौ तिहत्तर को मैं ऐसे लिख सकता हूं दो सौ सत्तर और तीन, तो दो सौ का आधा कितना हो गया सौ, सत्तर का आधा कितना हो गया पैंतीस और तीन का आधा कितना हो गया एक दशमलव पाँच, तो ये आ गया दशमलव पाँच, पाँच और एक छः, तीन और ये एक, तो ये काटने के बाद सिर्फ दो से काटने के बाद एक सौ छत्तीस दशमलव पाँच बटा में दस, दस कहाँ से आया, ये जीरो बचेगा। अब इस जीरो के लिए दशमलव को एक कदम आगे बढ़ा दोगे तो यहाँ पर ध्यान देना मैं क्या कर रहा हूं, पहले यहाँ पर दशमलव एक अंक के पहले लगा था, दस से डिवाइड करोगे तो ये एक अंक और आगे बढ़ जाएगा, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं तेरह दशमलव छह पांच किलोमीटर जो है इसका आंसर आ रहा है। हमने डी डिस्टेंस निकाल ली, कहीं पर दिखाई दे रही है क्या, कहीं पर दिखाई दे रही है क्या, अभी तक तो आपको दिख गई होगी। Yes, B option 13.65 kilometre is the right answer. <clears throat> तो ये एक्चुअली मेरे पास सॉफ्टवेयर है इस प्रकार का कि स्पेस थोड़ा सा मेरे पास कम रहता है, यदि ये बोर्ड पर होता, डिजिटल बोर्ड पे होता या व्हाटएवर, तो इसको मैं एक ही फ्रेम में कर पाता। मेरे को उम्मीद है कि आपको इससे कोई परेशानी नहीं होती होगी। हमें समझना है और समझने वाले के लिए तो काफ़ी होती है ये सब चीज़ें। तो उम्मीद करता हूँ कि ये प्रोसेस आप समझ गए होंगे इस प्रकार के क्वेश्चन की। इस प्रकार के क्वेश्चंस तभी आपसे बनेंगे जब आप इनको सीखेंगे। अगला क्वेश्चन करते हैं, मन से कभी नहीं बनेगा, ठीक है, तो आपको इसके एक्सपीरियंस होने चाहिए। एक रेलगाड़ी एक खंबे को पार करने में 15 सेकेंड तथा 100 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार करने में 25 सेकेंड लेती है। तो रेलगाड़ी की आपसे पूछी है लंबाई। अब ध्यान देना यहाँ पर पहले सेंटेंस को हम पढ़ेंगे तो हमें लगेगा कि sir S is equals to L upon T, क्योंकि Train खंबे को पार कर रही है। दूसरी बात हमें ये लगेगा 100 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार कर रही है, तो हम बोलेंगे sir S is equals to L plus P upon T, क्योंकि प्लेटफॉर्म को पार कर रही है। अब उसने पूछा कि आपसे वो Train की लंबाई, तो देखो वही Train खंबे को पार कर रही, वही Train प्लेटफॉर्म को, तो इसका मतलब उसने इनडायरेक्टली बोला है कि वो Train की चाल समान है। तो हम क्या करेंगे, L अपॉन टी और ये L plus P upon T को बराबर रख देंगे। अब ये पहला समय है इसलिए T1, ये दूसरा समय है इसलिए T2। अगली बार इस बात को ध्यान रखना, मैं इसको सीधे लिखूंगा। जब भी कोई Train किसी आदमी या खंबे को पार करेगी और वही Train आगे जाकर के किसी ब्रिज, पुल और सुरंग को पार करेगी, तो मैं सीधे ये लिखूंगा। अगली बार ये नाटक नहीं करूंगा कि एस बराबर ये एस बराबर वो है। अब मैं यहां पर वैल्यू पुट कर दूंगा। तो उसने मुझे Train की लंबाई पूछी है, तो मैंने बोला Train की लंबाई एल है। उसने मुझे पहला समय क्या दिया, खंबे को 15 सेकंड में पार करता है, तो मैंने 15 रख दिया।
Train की लंबाई पूछी है, प्लेटफॉर्म की लंबाई मुझे उसने 100 दी है और टी टू कितना दिया हुआ है 25। चलो भाई सॉल्व कर देते हैं। पाँच तिया पंद्रह, पचम पच्चीस, ये पाँच इस एल से गुणा हो जाएगा तो पाँच एल बराबर में ये तीन एल से गुणा होगा, तीन एल और सौ से भी गुणा होगा तीन सौ, दो एल बराबर तीन सौ तो एल बराबर एक सौ पचास, वन फिफ्टी। कहीं दिख रहा है क्या? Yes, C option is one fifty. Okay, next question देखो, एक व्यक्ति जो 170 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म पर खड़ा है, ठीक है सर, प्लेटफॉर्म की लंबाई मुझे 170 मिल गई। देखना, देखता है कि, देखना नहीं, देखता है कि जिस गाड़ी को उसे पार करने में सात सही एक बटा दो सेकेंड लगा। कहने का मतलब है कि उसने देखा कि वो Train थी, उस Train ने उस आदमी को इतने सेकंड में पार कर दिया। तो आप कहोगे सर कॉन्सेप्ट लगेगा S is equals to L upon T, क्योंकि वो Train उस आदमी को पार कर रही है। जहां पर आपको time दिया हुआ है सात सही एक बटा दो, उसने Train की लंबाई यहां नहीं दी है क्योंकि प्लेटफॉर्म की लंबाई 170 है। वह प्लेटफॉर्म को, यानी कि फिर से समझो, देखता है कि जिस Train ने उस उसे सात सही एक बटा दो सेकंड में पार करा, वह उस प्लेटफॉर्म को 21 सेकंड में पार करती है। मतलब वो Train उस प्लेटफॉर्म पे जिसपे वो खड़ा है 21 सेकंड में पार करती है। तो कॉन्सेप्ट लगेगा S L plus P upon T. और मैंने अब भी ये बात बताई थी आपको कि वही Train आदमी को पार कर रही है और प्लेटफॉर्म को पार कर रही है। तो आपको क्या करना है, आपको Train की उसने क्या पूछी है, चाल। Train की चाल निकलेगी पहली चीज या दूसरी चीज से, उसके लिए आपको Train की लंबाई पता होना चाहिए। और इसके पहले वाले क्वेश्चन में ही मैंने Train की लंबाई निकालना बताया, L plus P upon T two. तो हम निकालते हैं Train की लंबाई L, टी वन कितना दिया हुआ है, तो बोले सर सात सही एक बटा दो। देखता है कि जिस आदमी को है ना, तो सात सही एक बटा दो का मतलब हो गया पंद्रह बटा दो, सात दूनी चौदह और एक पंद्रह, बराबर में एल, पी की लंबाई एक सौ सत्तर है, टी टू कितना दिया हुआ है इक्कीस सेकेंड, तो ये मैंने इक्कीस रख दिया। अब मैं इसको थोड़ा सॉल्व कर देता हूँ, तो ये दो तो ऊपर चला जाएगा, तो ये हो गया टू एल बटा में पंद्रह, एल प्लस एक सौ सत्तर बटा में इक्कीस, तीन पाँचे पंद्रह, तीनों सातों इक्कीस, ये सात इससे गुणा हो जाएगा तो ये हो जाएगा चौदह एल, और ये पाँच इन दोनों से गुणा हो जाएगा तो पाँच एल प्लस चौदह सत्रह पंजे पिचासी, चौदह में से पाँच गई तो नौ एल बराबर में आठ सौ पचास, इसीलिए Train की लंबाई आठ सौ पचास बटा नौ। अब ध्यान देना कि मैं क्या कर रहा हूं, Train की लंबाई मुझे मिल चुकी है और मुझे पूछा जा रहा है कि Train की चाल क्या होगी। Train की चाल होगी एल अपॉन टी। कैसे? Train की लंबाई अभी मुझे मिल चुकी है 850 बटा में 9, Train की लंबाई हो गई मीटर में। अब इसके बाद में आपको time, तो time आपको यहां पर ये देखो, ये ये जो मैंने निकाला था ये time, time कितना हो जाएगा इसके बटे में पंद्रह बटा दो, क्योंकि ये मैंने समय रखा था उस Train के द्वारा आदमी को पार करने का। तो बोले सर अब क्या, अब मेरे को जगह चाहिए, तो ये हो गया 850 बटा में 9 गुणा में दो बटा पंद्रह। अब मैं इसको सॉल्व करना चाहूंगा तो मैं ये देखूंगा कि ये सारी चीजें मीटर और सेकंड में दी गई है, लेकिन ऑप्शन चेक करूंगा कि ऑप्शन काय में दिए गए हैं। तो आपको ऑप्शंस कहीं पर नहीं मिल रहे हैं, ये छुपाया है एग्जामिनर ने ताकि वो आपको कंफ्यूज कर सके। अब इसको आप जब सॉल्व करो, जब आप इसको सॉल्व करो तो क्या होगा, आप इसको भरपूर काटने की कोशिश करोगे लेकिन आपको आंसर नहीं दिखाई देगा। कैसे? इसको आप कोशिश करोगे कि सर मैं इसको पांच से काट दूं, पांच तिया पंद्रह, फिर मैं इसको पांच से और पांच से काटूं तो ये 170 आएगा। फिर आप देखोगे कि नौ एक सौ सत्तर को नहीं काटता, तीन दो और दो एक सौ सत्तर को नहीं काटता। इसका मतलब है कि यहाँ पर उसने हमें जो चीज दी है नौ और ये तीन, ये मीटर पर सेकेंड में और आंसर वो किलोमीटर पर आवर में पूछ रहा है। तो आपको इस छोटे मात्रक को बड़े में बदलना है, तो बड़े में बदलना है तो अठारह बटा पांच से गुणा कर देना है। अब इसको आप काटो तो ये नौ दूनी अट्ठारह कट गया। फिर और किसी से काटो तो ये आप काटोगे पांच से, तो पांच से आप काटेंगे तो पांच तिया पंद्रह, दो बच गया, पांच चौक बीस। अब आप देखोगे कि ये दो दूनी चार और ये चौसठ चौंतीस, तो गुणा करो, चार को चार से गुणा करा सोलह, चार चौक सोलह, हासिल का एक, चार तिया बारह और एक तेरह बटा में तीन। अब इसको काटो, तीन चौक बारह बच गया एक, तीना पांचे पंद्रह बच गया एक, एक बटा तीन, पैंतालीस एक बटा तीन। कहीं पर ऑप्शन दिखेगा क्या? दिखा क्या? दिख गया अब तक तो ऑप्शन ए पैंतालीस एक बटा तीन, इसका क्या होगा? सही आंसर होगा। जब आप क्वेश्चन करते रहोगे तो अपने आप आपको समझ में आ जाएगा कि करना एग्जैक्टली क्या है। ठीक है, धीरे धीरे एक्सपीरियंस आता है।
दो रेलगाड़ियां हैं, ठीक है, दो रेलगाड़ियां ये है एक ही दिशा में, वो की है कि एक ही दिशा में एक ही स्थान से चलती है। पहली रेलगाड़ी एक नियत समय पर 40 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से तथा दूसरी रेलगाड़ी 5 घंटे बाद, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलती है। दूसरी रेलगाड़ी पहली रेलगाड़ी को कितनी देर में पार कर पकड़ लेगी? तो मैं पहले थोड़ा सा जल्दी क्वेश्चन करवाने की कोशिश करता हूं ताकि हम लंबा ना खींचें उसको। मैंने क्या किया कि मुझसे पूछा है कि पहली वाली दूसरी वाली को कितनी देर में पार कर लेगी। तो देखने वाली बात यह है कि यहां पर आपको दो चाल दी गई है, तो आप बोलोगे sir S one S two plus minus बराबर में यहां पर आपको पूछा गया है कितनी दूरी, तो यहां पर दूरी यानी कि कितने समय में, तो भाई कितने समय के लिए मैंने दूरी रख दिया और बटे में रख दिया समय। अभी क्या कर रहा हूं बस उसको समझना। एस वन और एस टू दिया हुआ है पैंसठ और चालीस, तो मैंने ये रखा पैंसठ, ये रखा चालीस, और कितनी देर में पकड़ लेगी तो एक ही दिशा में है, माइनस कर दिया, मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई कर नहीं रहा हूं मैं इसको, यहां पर ये हो गया कितना पैंतालीस, सॉरी ये चालीस है, बराबर में distance कितनी निकालूंगा। अब distance को समझना कि मैं distance कैसे निकालता हूं। ये पांच घंटे का समय है और ये जो पहली वाली Train है ये इसकी गति कितनी है चालीस किलोमीटर, तो मैंने पचास ये पांच घंटे को मैंने इस पांच घंटे को चालीस से गुणा कर दिया और बटे में टी। अब मैं क्या कर रहा हूं, तो ये हो गया कितना दो सौ बटा में टी, इसमें से ये घटा दूंगा तो पैंसठ में से चालीस गया तो पच्चीस बचता है। अब मैं इसको काट दूंगा तो आप कहोगे पच्चीस अट्ठे दो सौ और टी बराबर आठ घंटा आंसर आ गया। कहीं दिख रहा है क्या? Option C. आप बोलोगे सर समझ कुछ नहीं आया बाकी आंसर आ गया। अब मैं समझाता हूं इसको मिटा करके, ध्यान देना ये क्वेश्चन किस प्रकार से होते हैं। ये क्वेश्चन चोर पुलिस में भी दिखाई देंगे आपको, यही प्रश्न आपको ट्रेनों के आगे पीछे देर में भी दिखाई देंगे, यानी एक Train पांच घंटे बाद निकल रही है, जैसे ये प्रश्न है, एक Train दूसरी Train से चार घंटे बाद निकल रही है, तो इसमें कॉन्सेप्ट क्या लगेगा, क्योंकि दो चाल दी रहती है तो सापेक्ष का तो कॉन्सेप्ट लगेगा ही लगेगा। लेकिन यहां पर आपको दूरी कैसे निकालना, ध्यान दो कि एक Train इस स्थान से चल पड़ी कितनी गति से, चालीस किलोमीटर पर आवर, लिखते लिखते कभी कभी गड़बड़ हो जाती है। 40 किलोमीटर पर आवर ये जा रही है, तो ये जा रही है। ये प्रश्न में कहा कि पहली Train नियत समय पर, एक निश्चित समय पे 40 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जा रही है तथा दूसरी Train 5 घंटे के बाद में निकली है। तो इसका मतलब इस 40 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलती हुई Train ने 5 घंटे में कुछ तो दूरी तय करी होगी। इसका मतलब मैं इसमें 5 का यदि गुणा कर दूं चाल के साथ समय का, तो दूरी पता चल जाएगी। तो इसने टोटल कितनी दूरी तय करी, 200 किलोमीटर। 40 किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से 5 घंटे में 200 किलोमीटर की दूरी तय करी। अब पहली Train और दूसरी Train के बीच में गैप कितने का है, 200 किलोमीटर का। अब जो पहली Train है वो ए माना मैंने, वो यहां पहुंच चुकी है और दूसरी Train बी अब निकल रही है 5 घंटे के बाद, तो उसे इस 200 किलोमीटर की दूरी को क्या करना पड़ेगा, तय करना पड़ेगा, तब जा करके वो पहली Train को क्रॉस करेगी। लेकिन क्योंकि पहली Train भी चल रही है, इसीलिए हम यहाँ पे सापेक्ष का कॉन्सेप्ट लगाएंगे चाल के साथ में। तो यहां पर यह प्रश्न कुछ इस प्रकार से हो जाएगा कि मैंने दोनों ट्रेनों की चाल रखनी है, तो यहां पर आ जाएगा S1 minus S two, क्योंकि वो एक ही दिशा में जा रही है। नंबर टू कि मुझे यहां पर Distance की जगह पर क्या रखना है, D, क्योंकि ये 200 मीटर की, 200 किलोमीटर की दूरी तय करनी है, और मुझे T time पता करना है। बस मैंने यही अभी थोड़ी देर पहले किया था, पैंसठ माइनस चालीस बराबर में 200 बटा टी, तो ये पैंसठ चालीस हो गया था 25 बराबर में 200 बटा में टी, 25 से ये 8 बार कैंसिल, टी बराबर 8 घंटा। तो जब भी ये चोर पुलिस वाले क्वेश्चन आएंगे वो भी ऐसे ही होते हैं कि मैं आपको तर्क बता रहा हूं, सुबह 4 बजे चोरों ने चोरी करी और एक निश्चित दिशा में चल पड़े। सुबह 8 बजे पुलिस आई, कितने घंटे बाद, चार चार घंटे बाद। 8 बजे पुलिस आई तथा उन्होंने, पुलिस ने उसी दिशा में चोरों का पीछा करना शुरू करा। यदि चोर 2 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से जा रहे थे तथा पुलिस ने 6 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से पीछा करना शुरू करा, तो देखो दोनों की चाल दे दी। तो सबसे पहले तो आप दूरी निकाल लोगे कि अच्छा सर 2 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से ये दौड़ रहे हैं और सुबह 4 बजे से दौड़ रहे हैं, तो ये 8 बजे तक 4 घंटे दौड़े होंगे, तो सर कितना आगे गए होंगे, तो 2 किलोमीटर प्रति घंटा गति हो गई। इसमें समय का मैं गुणा कर दूंगा 4 घंटा, तो ये 8 किलोमीटर मेरे को दूरी पता चल गई। 8 किलोमीटर दूरी रखूंगा, दोनों की सापेक्ष गति रखूंगा, माइनस लगाऊंगा क्योंकि एक ही दिशा में दौड़ रहे हैं, और time पता कर लूंगा। तो ये चोर पुलिस वाले क्वेश्चन भी मैंने आपको इसी भाषा से करवा दिए। उम्मीद करता हूं समझ गए होंगे। आगे और आएगा, ये, ये सेकेंड इनिंग है, इसके बाद में और वीडियोस एफटी के आते रहेंगे, आपको सतत मिलते रहेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, एक स्कूटर सवार पहले 50 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से 100 किलोमीटर जाता है, तो पहला सेगमेंट 100 किलोमीटर का है और गति उसके लिए 50 किलोमीटर की है। अगली बार 40 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से 120 किलोमीटर जाता है, तो उसकी औसत चाल क्या होगी? भाई ये क्वेश्चन मैं करवा चुका हूं जिसमें दूरी अलग अलग होती है, चाल दी होती है, तो मैं इसको तेजी से करवाऊंगा। 100 किलोमीटर की दूरी, 100 किलोमीटर की दूरी 50 किलोमीटर के हिसाब से प्लस प्लस बाद के 120 किलोमीटर की दूरी 120 बटा में किस गति से, 40 की गति से। तो यहां पर यहां पर ध्यान देने वाली बात क्या है कि ये 100 और 20 हो गया 220, 120 एक, 100 और 120 220। अब इसको 50 से काट दिया दो बार और 40 से काट दिया तीन बार, तो ये हो गया पांच बार। अब 5 से काट देना, पांच चौक बीस बच गया दो, पांच चौक बीस, चौवालीस kilometre is the answer. C option is the right answer. ये जो मैंने किया ये मैं पिछले वीडियोस में अच्छे से समझा चुका हूं कि जब भी आपको औसत चाल निकालनी है तो कुल दूरी बटा कुल समय करते हैं हम। ये रही आपकी कुल दूरी और ये कुल समय कैसे निकलता है ये पिछले वीडियो में बता चुका हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक कार कोई यात्रा 18 घंटे में तय करती है, ठीक है। यदि आधी दूरी 40 किलोमीटर प्रति घंटे से तथा शेष दूरी 60 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से तय करती है तो कुल तय की गई दूरी कितनी है? दिक्कत, मैक्सिमम time स्टूडेंट बोलता है सर आधी तो कर ली, अब उसने बाद की दूरी नहीं दी थी। अरे मेरे प्रभु, पूरी दूरी में से आधी दे दी तो आधी ही तो बचती है ना। कभी कभी ये कंफ्यूजन हो जाता है। तो अब मेरी बात को ध्यान देना कि आधी दूरी वो तय कर रहा है और इसके पिछले वाला ही कॉन्सेप्ट लगेगा क्योंकि कुल दूरी पूछ रहा है वो, है ना। तो हमको हमने बोला सर आधी दूरी यानी पहली आधी दूरी हो गई डी बाई टू, अभी इसके जस्ट पिछले वाला कॉन्सेप्ट। कभी कभी थोड़ा सा क्या है मेरा सिस्टम धीमे धीमे चलता है। डी बाई टू आधी दूरी, तो बोले सर आधी दूरी में उसकी गति कितनी थी, कितनी थी? देखो 40 किलोमीटर प्रति घंटा, तो इसको आधी दूरी को किससे डिवाइड कर दोगे, 40 से, फिर प्लस बाकी शेष दूरी, शेष भी कितनी बचेगी आधी, और आधी के लिए 60 किलोमीटर, तो ये प्लस कर दिया डी बाई टू और बटा में 60। तो टोटल time कितना दिया है आपको 18 घंटे। ये टोटल time जो पिछले बार हमने निकाला था वो उसने दे दिया। तो बोले सर क्या करें, आपसे पूछ क्या रहा है वो बात आप समझ लोगे तो आपका काम हो जाएगा, ठीक है। Total duration, okay okay okay, मैंने गलती कर दी, माफी चाहता हूं, माफी चाहता हूं।
कुल दूरी तय करने के लिए, तो यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि उसने टोटल time दिया हुआ है, तो टोटल time के लिए हमने बोला total time equals to T one plus T two. यहाँ औसत चाल का कॉन्सेप्ट नहीं लगेगा, मैंने गलती से औसत चाल का लगा दिया था। तो यहाँ पर T is equals to T one plus T two, तो T total कितना time है, अठारह घंटे, ये रहा अठारह घंटे। और T1 की जगह तुम क्या रख सकते हो, तो अब तक तो मेरे को लगता है आप इतने मेच्योर हो गए हो कि T की जगह पर D बटा S रख सकते हैं। तो आपको D क्या बोला है, आधा, तो D बाय टू, और S क्या दिया है पहले पहले सेगमेंट के लिए चालीस, प्लस शेष दूरी, तो T2 की जगह पर D बाय टू रखोगे, बटा में शेष चाल कितनी हो गई आपकी साठ। अब बस इसको हम क्या करेंगे, सॉल्व कर देंगे। तो मैंने बोला था ना ये दोनों गुणा हो जाएंगे आपस में, तो d बटा में अस्सी प्लस d बटा में एक सौ बीस। अब आप इसका एलसीएम ले लो, दो सौ चालीस, दो सौ चालीस को अस्सी से डिवाइड करो तीन डी प्लस दो सौ चालीस को एक सौ बीस से दो डी बराबर में ये हो गया अठारह। अब इसको हम सॉल्व करेंगे, अठारह बराबर में पाँच डी बटा में दो सौ चालीस, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व कर देते हैं, तो कुछ कटने पीटने की उम्मीद है क्या? हाँ, उड़ कट जाएगा, पाँच से काट दो, पाँच चौक बीस, बच गया चार, पानू आठू चालीस, अठारह गुणा अड़तालीस इक्वल्स टू डी, तो अठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस की चार हासिल का आ गया चौदह, अठारह चौक बहत्तर और चौदह जोड़ दो तो चार और दो छः, सात और एक आठ, छियासी इसके आगे लिख दो तो आठ सौ चौसठ किलोमीटर आंसर आ जाएगा। Option C is the right answer. Next question, हाँ बस अंतिम पड़ाव पे हैं हम लोग। एक व्यक्ति एक निश्चित दूरी को 10 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से तय करता है। एक निश्चित दूरी को 10 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल, चाल दे दी, दूरी नहीं दी, निश्चित बोली, तथा 12 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से प्रारंभिक बिंदु तक वापस लौट जाता है। सर जितना जा रहा है उतना वापस आ रहा है, जैसे ही ये शब्द तुम्हारे दिमाग में उठे समझ लेना औसत चाल का कहीं ना कहीं हिसाब किताब है। समझना ऐसा वो नहीं हो ये नहीं बात, मैंने कहा समझना कि औसत चाल का कहीं ना कहीं हिसाब किताब है, क्योंकि वो दो चाल दे रहा है, स्पेशल केस लगेगा। स्पेशल केस क्या होता है, two times of S one S two upon S one plus S two, ये औसत चाल का कॉन्सेप्ट होता है। उसने कहा प्रारंभिक बिंदु तक वापस, यदि कुल दूरी पांच सही एक बटा दो घंटे में तय की गई तो कुल समय दे दिया। तो उसने पूछा वह दूरी क्या है, तो उसने हमें कहा औसत चाल का बेसिक कॉन्सेप्ट भी लगाओ, जो कि होता है कुल दूरी बटा कुल समय। अब आप बोलोगे ये दोनों आपस में क्या होंगे, बराबर। क्यों? क्योंकि स्पेशल केस लग रहा है, जितना जा रहा है उतना वापस आ रहा है। तो मैं कुल दूरी को क्या मानूंगा, टू डी, और कुल समय उसने मुझे दे के रखा हुआ है पांच सही एक बटा दो। अब मैं इसको सॉल्व कर देता हूं। टू टाइम्स एस वन की वैल्यू कितनी दी है, दस, एस टू की वैल्यू कितनी दी है, बारह। नीचे दोनों को जोड़ दूंगा, बारह धन दस। अब इसको सॉल्व कर दूंगा तो ये टू टाइम्स ऑफ डी बटा में पांच दूनी दस और ग्यारह, ग्यारह बटा दो। चलो सॉल्व कर देते हैं अब। तो सॉल्व करने पर मैं टू से इस टू को कैंसिल कर रहा हूं, ये हो जाएगा दस गुणा बारह बटा में ये कितना हो गया बाईस बराबर में डी बटा ग्यारह बटा दो। तो ये ग्यारह दूनी बाईस, दो से कितनी बार कट गया, छः बार। ये एक बटा दो ऊपर चला जाएगा, दस गुणा छः गुणा एक बटा दो बराबर डी। दो से ये तीन बार कैंसिल, दस दिया तीस किलोमीटर आंसर आ गया। तो डी बराबर कितना हो गया है, बी ऑप्शन थर्टी किलोमीटर। उम्मीद करता हूं प्रोसेस समझ गए होंगे। जब भी इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं थोड़ा केयरफुली करना है, कैसे हुआ लॉजिक समझना है। फिर से समझा रहा हूं आपको, वो ये कहेगा कि जितना गया उतना वापस आ गया प्रारंभिक बिंदु पर। तो यहां पर आप समझ जाना कि ये स्पेशल के, ये हिल गया, एक सेकेंड, ये स्पेशल केस की बात हो रही है। पहला तो हम ये समझ गए। नंबर दो कि जब उसने आपको स्पेशल केस दिया और उसने आपसे कुल दूरी या कुल समय पूछ लिया तो वो आपको कि इन्हीं दोनों में से कोई एक चीज देगा। तो आप इसको याद करके जाना कि सर ऐसा कोई हमने चीज पढ़ी थी, तभी तो आपको मदा, मदद मिलेगी उस चीज के लिए, है ना। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है और अंतिम प्रश्न कि एक व्यक्ति कार द्वारा अपनी यात्रा का कुछ भाग साठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से तथा शेष भाग 48 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से तय करता है। ठीक है, यदि कुल दूरी के लिए उसकी औसत गति बावन किलोमीटर प्रति घंटा है, इस लाइन को हम अंडरलाइन करेंगे, तो 48 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से वह कितनी दूरी तय करता है। ध्यान देना, उसने मुझे दोनों गति देने के बाद में, यानी दो सेगमेंट की गति देने के बाद में उस पूरी यात्रा की औसत गति भी दे के रखी हुई है। इस प्रकार के क्वेश्चन जब भी आ जाएं तब आप इसे मिश्रण के कॉन्सेप्ट से करिएगा। इसमें क्या होता है, ध्यान देना, मैं आपको बहुत बेसिक तरीके से समझा रहा हूं कि पहला और दूसरा साठ किलोमीटर प्रति घंटा और 48 किलोमीटर प्रति घंटा, इन दोनों की औसत गति को मिला लिया जाए तो ये हो जाती है बावन किलोमीटर प्रति घंटा। मिश्रण यदि मुझसे पढ़ा है तो काम हो जाएगा, मुझसे नहीं पढ़ा कहीं पे भी पढ़ा तो भी काम हो जाएगा, पढ़ लो वैसे भाई। तो यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि हम बड़े में से छोटे को क्या करते हैं, घटाते हैं। तो साठ में से बावन गया तो आठ बच गया और बावन में से अड़तालीस गया तो चार बच गया। इस प्रकार से हम ये कहेंगे कि सर अनुपात आ गया चार एकम चार, चार दूनी आठ, एक अनुपात दो। अब प्रश्न ये उठता है कि ये जो अनुपात है ये किसका आया है, तो यही मैं आपको समझाऊंगा कि ये अनुपात समय का आएगा। तो आप कहेंगे क्यों? क्योंकि आप ध्यान दीजिए किलोमीटर प्रति घंटा, किलोमीटर प्रति घंटा आपको जो साठ और 48 के मात्रक दिए गए हैं, हमेशा याद रखिएगा मिश्रण के कॉन्सेप्ट में जब भी आपको इस तरीके से आप कुछ निकालोगे तो आपको बटे वाली चीज जो है वो अनुपात में मिलती है, ये बात आप ध्यान रखना। अब क्या है, हमें पता चल गया कि वो साठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से एक घंटे रास्ता नापता है और 48 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से दो घंटे तक रास्ता नापता है। हमसे पूछा गया कि 48 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से वह कितनी दूरी तय करता है, तो हम यहाँ कॉन्सेप्ट लगाएंगे चाल बराबर दूरी बटा समय, जिसमें कि हमसे वो पूछ रहा है कितनी दूरी तय करता है, तो हम कहेंगे डी हमें निकालना है, चाल हमें दी गई है 48 किलोमीटर प्रति घंटा और time हमने अब भी निकाला कि 48 किलोमीटर प्रति घंटे से वो दो घंटे तक रास्ता तय करता है, तो हमने कहा डी 48 का डबल होता है छियानवे किलोमीटर, तो 96 kilometre is the right answer. तो आपको यहां पर बी ऑप्शन पे सही आंसर दिख जाएगा। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को करने के लिए आपको मिश्रण का कॉन्सेप्ट अच्छे से आना चाहिए था। तो उम्मीद करता हूं कि ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। इति समाप्तम। साठ क्वेश्चन मैंने आपको कंप्लीट करवाए हैं time and speed and distance में। तो मैंने आपको अच्छे खासे क्वेश्चन कंप्लीट करवाए हैं। पूरे सीक्वेंस को यदि आप देखो तो आपको 900 क्वेश्चन मिलेंगे जो मैं करवाऊंगा बड़े सीक्वेंस में। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये सेशन अच्छे लग रहे होंगे। थैंक यू वेरी मच देखने के लिए। लाइक वाइक कर दिया करो, शेयर वेयर कर दिया करो यदि पसंद है तो, नहीं तो ईश्वर की मर्जी, आप तरक्की पाएं यही हम उम्मीद करेंगे। Thank you very much.